क्या बात है। तो बच्चों एक बार सब लोग कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बता दीजिए क्या आपको मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर है, है ना। आप लोग को जैसा पता है कि हम लोग यहाँ डेली साइंस की क्लास लेके आते हैं। अब तो देखो आरपीएफ भी आ गया, आप रेलवे ALP ले लो, टेक्नीशियन ले लो, आरपीएफ ले लो, अभी एनटीपीसी भी आने वाला है, आरआरबी जेई भी आने वाला है और ग्रुप डी भी आने वाला है। इन सभी एग्जामों के लिए मेरे ये 30 सेट की जो सीरीज है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं आपको पहले बता दूं, मैं डेली आपको 40 क्वेश्चन इसलिए सॉल्व कराता हूं क्योंकि अलग-अलग तरह के एग्जाम हमारे कवर हो सके। आज हमारा 27वां सेट है और ये 27वां सेट में भी मैं आपको वही सेम 40 क्वेश्चन लेके आऊं जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, है ना। तो अगर आपको बढ़िया साइंस पढ़नी है, एक अच्छे लेवल की साइंस पढ़नी है, तो आप इसकी पूरी सीरीज जरूर फॉलो कीजिए। और इसकी जो प्लेलिस्ट है वो मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी डलवा देता हूं कई बार, और कई बार जो है इसकी प्लेलिस्ट यूट्यूब चैनल पे भी अपलोड है। ओके, तो सब लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए, कमेंट करके पहला क्वेश्चन शुरू किया जाए, आज की क्लास शुरू की जाए, सब लोग रेडी हैं? क्या बात है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग आज के पहले क्वेश्चन से। बच्चों इसके अलावा एक दो जानकारी और ले लीजिए, है ना। तो जितने भी बच्चे एकदम बेसिक से अपने सब्जेक्ट को तैयार करना चाह रहे हैं, चाहे वो मैथ हो, चाहे रीजनिंग हो, या फिर उनका सब्जेक्ट जो साइंस है, मैं आपको पहले बता दूं साइंस में थ्योरी पढ़ना बहुत जरूरी होता है। अगर आपने थ्योरी अच्छे से नहीं पढ़ी तो मेरे भाई आप चाहे लाख क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लीजिए, कॉन्सेप्ट अगर अच्छा क्लियर नहीं है तो हमेशा ना आपके क्वेश्चन गलत जरूर होंगे। तो माई पाठशाला एप्लीकेशन पे आप मेरे फाउंडेशन बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये तो कंप्लीट बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेरा इंडिविजुअल साइंस का बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। बच्चों ज्वाइन करते समय अगर आप डिस्काउंट की उम्मीद करते हैं तो आप लोगों को एक छोटा सा कूपन कोड अप्लाई करना पड़ेगा यूडी टेन। ओके, तो चलो फिर शुरुआत करते हैं। हाँ, एक और छोटी सी इंफॉर्मेशन है बच्चों, ये बोला जा रहा है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री की किताबें आ चुकी हैं, बेसिक साइंस की बुक आ चुकी है। आप इन सारे किताबों को ऑर्डर करके इस नंबर पे ऑर्डर करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। ठीक है, चलो पहला क्वेश्चन शुरू किया जाए। बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है, क्या बात है। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन, पढ़िए समझिए और जल्दी से मुझे उत्तर देते रहिए। आज के पहले क्वेश्चन का करेक्ट उत्तर किसके साथ जाना चाहिए? बड़ा प्यारा सवाल है, मजा आ जाएगा भाई। <laughs> क्या बात है। अरे सीते आज तुम शुरुआत से हो, है? अक्सर जो है तुम्हारे जो कमेंट आते हैं मुझे लगता है कि दो चार क्वेश्चन लेट आते हैं, है ना। अ, लेकिन आज मुझे लगता है कि तुम एकदम शुरू से तैयारी कर रहे हो, शुरू से पढ़ रहे हो, है ना। सवाल देखिए क्या है, सिलेक्ट द ट्रू स्टेटमेंट। आपको सही कथन चुनना है कि बताइए इनमें से क्या हमारा सही है। ठीक है, चलो देखिए पहला क्या है। पहला ये लिखा हुआ है कि डेंटिस्ट मिरर जो होता है वो प्लेन मिरर होता है। दूसरा है हेडलाइट मिरर कॉन्केव मिरर होता है। तीसरा है rear view mirror convex mirror होता है। आप मुझे बताइए इनमें से क्या तुम्हारा सही जवाब होना चाहिए। तो बच्चों आप लोग को पता है कि डेंटिस्ट का जो मिरर होता है वो प्लेन नहीं होता, वो कॉन्केव होता है। ध्यान रखना, डेंटिस्ट मिरर कैसा होता है, तो कहना ये मिरर होता है कॉन्केव। जबकि हेडलाइट का मिरर, है ना, टॉर्च का मिरर, ये सब कॉन्केव होता है, ये सही है एकदम।
और रियर व्यू मिरर, मेरे भाई पीछे का अगर आपको दृश्य देखना है, रियर व्यू मिरर है तो ध्यान रखिएगा वो हमारा एक कॉन्वेक्स मिरर होता है, एक उत्तल दर्पण होता है। तो टाइप्स ऑफ मिरर, मिरर के एप्लीकेशन से सवाल था, इसलिए बोला जाएगा कि भैया इसका बी और सी उत्तर हमारा सही है, क्योंकि उन्होंने सही उत्तर पूछा था, गलत नहीं। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही उत्तर जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड, यह सवाल हमारा वर्क, पावर और एनर्जी का सवाल है, थोड़ा सा ध्यान लगा के सवाल को पढ़ना होगा। बेहतरीन क्वेश्चन की कैटेगरी में ये आएगा। हाँ बिल्कुल, पहले का बी आंसर एकदम सही है, क्या बात है, सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में बहुत सही जवाब दिया। अगला सवाल देखो क्या है, यदि एक युवा, एक युवा पुत्र दो घंटे कार्य करता है और एक दिन में सोलह वस्तु तैयार करता है, दो घंटे कार्य करता है, एक दिन में सोलह वस्तु तैयार करता है, ध्यान सुनिए, और उसका बूढ़ा पिता, बूढ़ा पिता वो धीरे धीरे आठ घंटे काम करता है, धीरे धीरे कितने घंटे, आठ घंटे काम करता है और एक दिन में कितनी सर चौबीस वस्तुएं तैयार करता है। तो बताइए इनमें से क्या हमारा सही है। आप ऑप्शन को जरा देखिए, एक तो ऊर्जा से सवाल है और दूसरा पावर से सवाल है, है ना। तो आप एनर्जी के बारे में कंपैरिजन करेंगे, देखो एनर्जी के बारे में, तो एनर्जी के बारे में दोनों ने एक दिन एक दिन काम किया, समझो बात को, लेकिन एक ने सोलह वस्तु और एक ने चौबीस वस्तु, पिता ने चौबीस वस्तु बनाई और पुत्र ने सोलह वस्तु बनाई। तो बच्चों एनर्जी जो होती है, कार्य जो होता है, वो केवल केवल ये देखता है कि आपने काम कितना किया। तो आप देखिए जो पिता श्री है ना, उन्होंने चौबीस वस्तुएं बनाई और पुत्र श्री ने देखो सोलह। तो अगर हम लोग यहां वर्क की बात करते, कार्य की बात करते या एनर्जी की बात करते, तो एनर्जी आप कहते कि भैया पिता में ज्यादा है पुत्र में कम है। क्यों? क्योंकि पिता ने एक दिन में चौबीस वस्तुएं बना ली और पुत्र ने एक दिन में मात्र सोलह। ये एनर्जी का आंसर होता या फिर कार्य का आंसर होता। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा था? क्वेश्चन में बोला जा रहा था, अच्छा क्या ऐसा कोई है, हरा ऊर्जा के बारे में देखिए, समान ऊर्जा गलत, बेटे में अलग ऊर्जा गलत, ऊर्जा बेटे में नहीं, ऊर्जा पिता में ज्यादा है। अब बात आती है कार्य पावर की। बच्चों शक्ति जो होता है ना वो पर टाइम होता है, मतलब समय से भाग कर आना होता है। तो देखो पुत्र ना दो घंटे में सोलह वस्तु तैयार कर रहा है, तो अगर पुत्र की बात करते हैं कि पुत्र एक घंटे में कितनी वस्तु तैयार कर रहा है, तो आठ वस्तु प्रति घंटे तैयार कर रहा है भैया पुत्र। लेकिन अगर पिता की बात करते हैं कि पिता क्या काम कर रहा है, तो देखो पिता आठ घंटे काम करते चौबीस वस्तु तैयार कर रहा है, आठ घंटे काम करते चौबीस, तो एक घंटे में कितना तैयार करेगा, तीन। तो पिता जो है एक घंटे में तीन वस्तु तैयार कर रहा है। ये देखिए, ये देखिए, तो जब आप पावर, पावर का मतलब होता है पर टाइम, पर यूनिट टाइम की बात करते हैं, तो देखो पर यूनिट टाइम में आप देखो सर एक घंटे में पुत्र आठ वस्तु तैयार कर रहा है और पिता तीन। आप मेरे भाई समझ रहे हो ना? तो आप बताओ इसका क्या उत्तर होना चाहिए। तो पावर के केस में आप कह सकते हो कि जो पुत्र की पावर होगी वो ज्यादा होगी और पिता की जो पावर होगी सर, सर पिता की पावर जो है कम होगी।
ओके, समझ में आया नहीं आया वाला सवाल, जल्दी बताइए, एक बार कमेंट सेक्शन बताइए। तो इसका आंसर किसके साथ जाएगा? बेटे के पास अधिक पावर होगी, यस, ये ऑप्शन हमारा एकदम सही होगा, ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही उत्तर है, बी। तो कई बार क्या होता है ना, ऐसे सवालों में धोखा हो जाता है कि क्या आंसर देना चाहिए, लेकिन जब तक आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है, हरा, तो आपको ऐसे सवाल कभी धोखा नहीं देंगे। चलो अगला क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर थर्ड। मेरे भाई 40 क्वेश्चन का प्रॉपर अभ्यास कर लीजिएगा, और ये मैं बहुत चुनिंदा 40 क्वेश्चन डेली सॉल्व कराता हूं, मतलब आप ये मान के चलो कि ढूंढ ढूंढ के अलग अलग टाइप के सवाल, ताकि कॉन्सेप्ट डेली नए रहे, रिपीट ना हो। जैसे कि ये वाला सवाल देखिए, इनमें से कथन को पढ़िए और बताइए कौन सा सही नहीं है। आपको सही नहीं है बताना है, गलत बताना है, है ना। पहला लिखा है बर्फ पानी में तैरती है क्योंकि इसका घनत्व कम होता है। सर ये तो एकदम सही है, बर्फ पानी में इसीलिए तैरती है क्योंकि घनत्व कम है। और आगे देखिए क्या लिखा है, जब बर्फ पिघल जाती है तो इसका आयतन बढ़ जाता है। गलत, गलत। जब पूरी बर्फ पिघल जाती है, ठीक है, तो जब पूरी बर्फ पिघल जाती है, देखो एक एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, इसको पहले समझिए। जब बर्फ पिघल जाती है तो बात यहां आयतन की हो रही है, है ना। अच्छा एक बात बताओ, जब हम लोग बर्फ की बात करेंगे और बर्फ पिघल के क्या बनेगा? पानी। बर्फ पिघल के क्या बनेगा? तो कहना बर्फ पिघल के बनेगा बच्चों पानी। तो आप ये बताइए जरा, बर्फ की डेंसिटी कितनी होती है? 900, और पानी की डेंसिटी 1000। तो आप पहले मुझे ये बताओ, जब बर्फ पानी बनेगा तो डेंसिटी बढ़ रही है, और अगर डेंसिटी बढ़ रही है तो मेरे दोस्त आयतन घटेगा, आयतन घटेगा। तो पहला वाला तो पॉइंट एकदम सही है, लेकिन दूसरा वाला पॉइंट आयतन बढ़ जाएगा गलत है, आयतन घटेगा। दूसरा वाला पॉइंट गलत है। बताइए बात सबको क्लियर है? अब इन्होंने क्या बोला था सर? इन्होंने बोला था कौन सा सही नहीं है, गलत पूछा था तुमसे, तो गलत वाला बताइए आंसर कौन सा है? तो पहला गलत वाला आंसर ऑप्शन नंबर बी है, दूसरा वाला स्टेटमेंट हमारा प्योर गलत है। सर आपके कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन डीएलईडी में आया था, डीएलईडी का मैं एग्जाम का नाम ही नहीं समझ पा रहा हूं भाई, चार्ली थी आप किस एग्जाम का नाम की बात कर रहे हैं, है ना? कोई बात नहीं, आया था सुन के अच्छा लगता है कभी कभी, है ना। चलो ये क्वेश्चन तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज है मेरे भाई, ये रेलवे के प्रीवियस ईयर में कई सारे एग्जाम में पूछा गया सवाल है, मतलब 2015 से ये सवाल लगातार पूछा जा रहा है।
ओके, चलो अब थोड़ा ध्यान से समझिए, इसमें क्या होगा कि एक बार आपको लगेगा कि ऑप्शन गलत है, लेकिन एक्चुअली में ऑप्शन गलत नहीं है। प्रश्न यह है कि अगर एम्पियर में धारा इतनी है, समय मिनट में इतना है और 418 ओम दिया गया है, तो बताइए उत्पन्न ऊर्जा कितनी होनी चाहिए, और वो भी कैलोरी में पूछ रहा है, कैलोरी में, है ना। अब आप मुझे बताओ जरा हीट का फॉर्मूला क्या होता है। तो कहना जब भी कभी किसी रेजिस्टेंस में, जब भी कभी किसी रेजिस्टेंस में धारा बहती है बच्चों, तो उस समय हीट का फॉर्मूला होता है I square into R into T, ये होता है। अच्छा, करंट की वैल्यू कितनी है? तो कह रहा करंट की वैल्यू है 0.3, स्क्वायर कर दोगे तो 0.09, रेजिस्टेंस कितना है 418 और समय बच्चों कितना है 1 मिनट। मेरे भाई 1 मिनट को बताइए क्या बनाना होगा, 60 सेकंड। यहां तक क्लियर है सबको, है ना। अब आप पहले मुझे ये बताओ सर इससे आंसर किसमें आने वाला है, तो कहना इससे जो आंसर आएगा बच्चों वो आएगा जूल में, देख लो, है ना। लेकिन आंसर पूछा किसमें, कैलोरी में, तो अल्टीमेट हमें जूल को कैलोरी बनाना है। तो भैया जूल को कैलोरी बनाना है ना, तो जूल को कैलोरी बनाने के लिए हमें 4.18 से डिवाइड करना होगा। बताइए सबको क्लियर है नहीं क्लियर है? कैलोरी में जूल बनाना है मल्टीप्लाई, जूल को कैलोरी बनाना है डिवाइड। चलो अब बताइए, अब तो सवाल सॉल्व हो गया सर, कुछ बचा ही नहीं। देखो 4.18 को जब 418 से कैंसिल करेंगे तो 100 बार जाएगा, अरे जाएगा ना 100 बार। और जैसे ही आपने कहा कि 100 बार आएगा, एक बच्चा कह रहा है कि सर आपके, अरे तो मुझे एग्जाम का नाम तो बता दो, चल मैं एग्जाम का नाम नहीं समझ पाया क्या है, है ना। चलिए तो आप मुझे ये बताओ, ये दो जीरो देने पे ये दशमलव हट जाएगा, तो 101% इसका आंसर नौ गुणे साठ आने वाला है। और जब नौ गुणे साठ आएगा ना, तो बच्चों वो आंसर जो है हमारा किसमें आ जाएगा सर, वो आंसर आएगा कैलोरी में। किसमें आएगा? कैलोरी में। तो नौ गुणे साठ कितना होता है? 540, ऑप्शन नंबर बी। तो अगर आपने लास्ट वाला स्टेप नहीं दिया तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट आइए। चलो कोई बात नहीं दुर्गेश, आते रहिए, है ना। और थोड़ा टाइम भी सोचा दीजिए, शाम के 7 बजे चलना है तो चलना है। चलिए पांचवें नंबर सवाल को आंसर दीजिए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा। कौन सा कथन धारा ले जाने वाले लंबी प्रणालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का वर्णन करता है? Which statement describe the magnetic field inside a long straight solenoid? बताइए। तो बच्चों एक बात मुझे बताओ, अगर ये लॉन्ग स्ट्रेट सोलेनॉइड है जिसको आप बोलते हैं धारावाही प्रणालिका, तो इसमें होता क्या है कि जब हम लोग करंट फ्लो करते हैं ना, तो करंट फ्लो करने से इसका एक सिरा नॉर्थ पोल बन जाता है, एक सिरा साउथ पोल, और इसके अंदर भी मैग्नेटिक फील्ड आ जाता है। बच्चों ध्यान रखना, सोलेनॉइड के अंदर जो भी मैग्नेटिक फील्ड आता है बी, वो कैसा मैग्नेटिक फील्ड आता है? तो कहना वो मैग्नेटिक फील्ड आता है यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म चुंबकीय क्षेत्र आता है।
सवाल को थोड़ा ध्यान से पढ़िए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा कि बताइए इनमें से कौन सा वर्णन करता है। चुंबकीय क्षेत्र शून्य, गलत गलत गलत। जैसे जैसे हम फील्ड डिक्रीज करते हैं तो हम लोग कह सकते हो टुवर्ड गलत हो गया, यूनिफॉर्म है तो कम ज्यादा तो होगा ही नहीं। जैसे जैसे हम इसके अंतर की ओर बढ़ते चुंबकीय क्षेत्र बढ़ जाता है, गलत गलत है। सभी बिंदुओं पर एक समान, हाँ यूनिफॉर्म का मतलब यही होता है जब हम कहते हैं यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, तो इसका मतलब होता है कि सभी बिंदुओं पर मैग्नेटिक फील्ड एक समान होगा। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही। नेक्स्ट आइए, चलो चलो छठवां नंबर सवाल बताइए जरा, क्वेश्चन नंबर छठवें का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए, है ना। ध्यान से पढ़िए भैया, बोलो फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल से, यानी दाहिने हाथ के नियम में तर्जनी क्या बताती है, है ना। मेरे भाई जब आप राइट हैंड रूल पढ़ाते हो ना ऐसे, ये देखिए सर आप बहुत पॉजिटिव एनवायरनमेंट बनाते हो, <laughs> अच्छा ठीक है चलो सही है। तो आप मुझे बताओ, ये अपना राइट हैंड उठा लीजिए, है तो ये ये क्या है, ये अंगूठा, ये तर्जनी और मध्यमा बीच वाली फिंगर। जैसे एसबीआई होता है ना वैसे एफबीआई, ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता है भैया, मैग्नेटिक फील्ड चुंबकीय क्षेत्र तर्जनी। तो तर्जनी ध्यान रखना, ये जो तर्जनी है ये क्या बताती है, तो कहना मैग्नेटिक फील्ड बताती है। क्लियर है ना नियम? नियम एकदम याद होना चाहिए, रटा होना चाहिए। अरे कोई नींद में भी जगा के पूछे ए उठ चुन, चुन्नू मुन्नू जो भी नाम हो तुम्हारा, तो बता देना उसको कि तर्जनी क्या बताती है। अरे गति की दिशा बच्चों, गति की दिशा ये बताता है अंगूठा, जिसको आप बल की दिशा भी कह सकते हो। और धारा की दिशा बताइए कौन बताता है, तो कह देना धारा की दिशा बताता है बीच वाली फिंगर मध्यमा। चलो आए आइए सातवां नंबर, हरा बताइए ये वाला सवाल देखिए, आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए सवाल का सही उत्तर किसके साथ जाएगा। बॉबी गुप्ता, गुरु सरन, डिम्पी यादव, नीलय जोशी, हरा क्या बात है, यही क्वेश्चन आया था, कहां आया था भैया? चलो हरा आगे बढ़ती है। अब यह वाला सवाल एकदम सीधा सीधा है, एक स्टूल के क्षेत्र में एक कार सर इतने एक्सेलेरेशन से चल रही है, देखो भैया एक्सेलेरेशन नहीं है एक्चुअली में, ये रिटार्डेशन है, माइनस का थ्री मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, अरे और वेलोसिटी 36 से घटके कितनी हो जा रही है सर, 36 मीटर पर सेकेंड से घटकर 9 मीटर पर सेकेंड हो जा रही है। तो प्रारंभिक वेलोसिटी आप बोलिएगा कि यू हमारा 36 है और अंतिम वेलोसिटी बोलिए बच्चों 9 मीटर पर सेकेंड है। और आपको बोला क्या जा रहा है सर बताइए कितना समय चाहिए इस वेलोसिटी को धीमा होने में, समय निकालना।
ठीक है, चलो अब बताइए कैसे लगेगा। अरे कुछ नहीं करना, गति के सर पहला समीकरण लगा दीजिए। अरे बचपन में पढ़ा था ना, है बोलो तो क्या आंसर जाएगा सर? फाइनल वेलोसिटी 9 है, इनिशियल वेलोसिटी 36, ए की वैल्यू माइनस तीन है और आपको बच्चों समय यहां से निकालना है। तो फाइनली आप मुझे बताइए समय बराबर आ जाएगा 27 डिवाइड बाई थ्री, यानी उत्तर जाने वाला है 9 सेकेंड के साथ। ऑप्शन नंबर हमारा बी उत्तर एकदम सही आंसर होगा, है ना। ओके बताओ आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या आ जाएगा, है ना। थोड़ा ध्यान से पढ़ना भैया, बायोलॉजी का सवाल है, आठवां नंबर, ध्यान से पढ़िए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए, बताओ। बिल्कुल एकदम v बराबर u प्लस ए से लगाया जा रहा है, एकदम सही, एकदम सही। चलो बच्चों इन्होंने बोला identify the following on the basis of given information. आप इंफॉर्मेशन के तहत आप देखिए और पढ़िए क्या सही है। जैसे पहला लिखा है पौधे में पानी और पोषक तत्व का परिवहन करने वाला ऊतक, दूसरा लिखा हुआ है पौधे में भोजन का परिवहन करने वाला ऊतक, और तीसरा लिखा हुआ है पत्तियों में मौजूद छोटे छोटे छिद्र, हरा। आप मुझे बताओ इनमें से किसको क्या ऑप्शन से जाना जाएगा, ठीक है। तो बच्चों एक तो क्लियर हो गया कि अगर ये ऊपर वाला पानी का है तो 101% पहला नंबर जाइलम होगा, दूसरा नंबर भोजन का है तो दूसरा नंबर फ्लोएम होगा, तीसरा नंबर जो छिद्र होता है वो स्टोमेटा होता है। तो ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही उत्तर जाएगा जाइलम, फ्लोएम और स्टोमेटा के साथ। ऑप्शन नंबर हमारा बी चेक करो। ट्रेकिया नाम की कोई भी चीज नहीं होती है ना, तो ये जो ट्रेकिया लिखा है ये बकवास आंसर है, बी उत्तर एकदम सही उत्तर होगा। ओहो ये वाला सवाल बताइए 9 नंबर, कल मैंने इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया था आप लोगों को सॉल्व करके। वेरी गुड बंगाली बाबू, मिथिलेश, विशाल, मनीष, सुभाष, अरे चलिए तो थोड़ा स्पीड अप बढ़ाइए जल्दी फटाफट, और सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में इस तरह से कमेंट करें, 9 का ए, 9 का बी, 9 का सी, ताकि मुझे ये समझ में आए कि कौन उत्तर सही दे रहा है कौन गलत दे रहा है। बोला जा रहा है कि विद्युत द्विध्रुव में कुल आवेश शून्य होता है, कल ही बताया था मैंने कि विद्युत द्विध्रुव होते क्या है, तो कहना जहां पर एक सिरा प्लस क्यू हो दूसरा माइनस क्यू हो, इसी को बोला जाता है डाइपोल, और डाइपोल का टोटल आवेश शून्य होता है, ये बात एकदम सही है। आप प्लस माइनस कर लो शून्य। फिर आगे लिखा है विद्युत द्विध्रुव का विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, गलत गलत, क्योंकि जो मैं इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना वो आवेश के साथ साथ दूरी पर भी डिपेंड करता है, साथ साथ ये भी डिपेंड करता है डायरेक्शन क्या है। जैसे कि मैं आपको यहां पर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड पूछूं तो मेरे भाई इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन जो है अलग अलग आनी चाहिए, ऐसे आनी चाहिए। तो बच्चों डायरेक्शन पे भी निर्भर करता है, डिस्टेंस पे भी निर्भर करता है। नहीं, ऐसा नहीं है कि यहां पर कह सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। तो इन्होंने जो दूसरी बात बोली ना, विद्युत ध्रुव विद्युत क्षेत्र जीरो होता है, गलत है सर। तो ये वाला पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। तो इसका आंसर किसके साथ जाएगा सर? आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, कि आपने जो स्टेटमेंट बोला वो तो सही है लेकिन रीजन गलत है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट आइए। अरे टॉपर अगर आप बदतमीजी कर रहे हैं तो प्लीज ब्लॉक हो जाओगे, इसलिए बदतमीजी मत करो, है ना। चलो ये वाला सवाल थोड़ा बढ़िया मैंने एनसीईआरटी से उठाया, क्योंकि आपको पता है कि एनसीईआरटी के क्वेश्चन मैं ज्यादातर लेके आता हूं और बहुत बेहतरीन सवाल है, इसलिए थोड़ा ध्यान से पढ़ना, बहुत कायदे से पढ़ना और ध्यान से सुनिए क्या है क्या नहीं। जैसे कि मैं आपके सामने ना इस तरीके से यहां पर एंगल कुछ बना के दिखा देता हूं ताकि आपको एकदम क्लियर कट समझ में आए क्या है क्या नहीं, है ना। अब ध्यान से देखिए सर, इन्होंने बोला है कि मैंने यहां पर N1, N2, N3, medium one, medium two, medium three में इस तरह से दिखाया। अब आप मुझे ये बताओ, इन्होंने बोला है कि मीडियम के अपवर्तनांक N1, N2, N3 हैं, तो आप मुझे बताइए इनमें से क्या हमारा सही होना चाहिए, इनमें से क्या हमारा सही होना चाहिए, है ना। अब मैं आपको कुछ चीजें पहले समझा दूं। देखो, जब लाइट जो है पहले मीडियम से दूसरे मीडियम आ रही है तो जाना तो चाहिए था सीधे, लेकिन ऐसे मुड़ गई, नॉर्मल की ओर मुड़ गई, तो नॉर्मल की ओर मुड़ गई, तो जब पहले से दूसरे की ओर जाएंगे ना तो 101% आप बोलना नॉर्मल की ओर मुड़ गई, तो ये विरल होगा, ये सघन होगा। ये वो कंडीशन है जब लाइट जो है, लाइट पहले मीडियम से दूसरे मीडियम जा रही है, तो 101% सघन माध्यम का अपवर्तनांक ज्यादा होता है। और मेरे बच्चों अगर सघन माध्यम का अपवर्तनांक ज्यादा है तो आप ये कह सकते हैं कि यहां जो N2 होगा वो ज्यादा होगा, तो N2 का मान N1 से ज्यादा होगा। ये बात आप सबको क्लियर हो गई कि N2 is greater than N1, पहली बात क्लियर हो गई। अच्छा, दूसरी बात सुनिए बच्चों, जब दूसरे वाले पॉइंट में आएंगे तो यहां से लाइट देखिए जाना चाहिए था सीधे, लेकिन दूर हट गई, दूर हट गई। और दूर लाइट कब हटती है? तो कहना लाइट दूर तब हटती है जब लाइट सघन माध्यम से बताइए कहां जाती है, तो कहना जब लाइट सघन से विरल जाती है तभी तो दूर हटती है। तो जब लाइट दूसरे से तीसरे जाएगी तो सघन माध्यम ऊपर वाले को, विरल माध्यम नीचे वाले को। उस समय भी N2 हमारा ज्यादा होना चाहिए, N3 कम। उस समय भी N2 ज्यादा होना चाहिए और N3 हमारा कम होना चाहिए। अब अगर इससे आपको आंसर मिल रहा है, भाई दोनों से ये तो क्लियर हुआ कि N2 सबसे ज्यादा होना चाहिए। लो भाई आपकी समस्या सॉल्व हो गई, N2 सबसे ज्यादा हमारा एक ही आंसर में मिला है ऑप्शन नंबर डी में, तो समस्या ही पूरी सॉल्व हो गई।
हालांकि अगर एक ऑप्शन ये ऐसा बना देता, पॉसिबल है कि एक आंसर ऐसा बना देता कि N two is greater than N three और ग्रेटर देन एन वन, मान लो एक ऑप्शन ये भी बना देता, तो आप पहले मुझे बताओ अब सवाल का आंसर कैसे निकालते। तो बच्चों इस समय ना फिर हमें ध्यान लगाना पड़ता, वो कौन सा पॉइंट है वो भी सुनिए। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि ये वाला एंगल और ये वाले एंगल के बीच क्या डिफरेंस है। देखो एक चीज क्लियर है कि शुरुआत में ये जो एंगल है, अगर ये 10 डिग्री का एंगल है तो 101% ये ज्यादा नजर आ रहा है, मान लेते हैं ये ज्यादा एंगल है 25 डिग्री का। ध्यान से सुनना एकदम कायदे के साथ बच्चों, आप गौर से देखिए तो पहली जब N1 से N2 आ रहा है तो ये 10, और जब N2 से N3 जा रहा है तो ये 25, मतलब ये जितना पास आया है ये उससे ज्यादा दूर चला गया, है ना। अब देखो सघन से विरल आया तो अवलंब की ओर झुका, सघन से विरल आ रहा है तो अवलंब से दूर जा रहा है। तो अगर ये बराबर एंगल होता तो 101% N1 N3 बराबर होते, समझ रहा है। लेकिन ये एंगल ज्यादा है, ये एंगल ज्यादा है तो इसका मतलब ये आपका माध्यम ज्यादा विरल होगा। अगर ये एंगल ज्यादा है तो इसका मतलब ये माध्यम ज्यादा विरल होगा, तभी तो और ज्यादा मुड़ गया ना। तो जब ज्यादा विरल होगा तो इसका अर्थ ये हुआ कि ये ज्यादा विरल है तो N3 का मान कम होगा, N1 का मान ज्यादा होगा। ओके, तो कभी ऐसी पॉसिबिलिटी बने तो इस तरह से भी आप काम कर सकते हैं, ठीक है। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है, समझ आया ना? तो अब ये एंगल से, तो ये एंगल का एक तरीका याद कर लो, ये एंगल ज्यादा है तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होना चाहिए। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि याद करिए N1 sin theta बराबर N2 sin theta 2 ये होता है, मतलब refractive index inversely proportional sine theta होता है। जब यहां एंगल ज्यादा तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम। ओके भाई, क्लियर है ना? चलो मैं एक बार बोल देता हूं, ब्लॉक करने तो परेशान मत होइए, मैं बोल देता हूं एक बार कमेंट को रीड करेगा अगर ऐसा कुछ है, इसलिए मैं बार बार बोलता हूं मेरी क्लास में सिर्फ क्लास पढ़िए, बातें चीज मत कीजिए ज्यादा, है ना। चलो ये वाला सवाल बताइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का आंसर क्या होना चाहिए, पढ़िए। ठीक है, तो क्लियर हो गया ना। तो जहां एंगल ज्यादा बनेगा समझ जाना वहां का अपवर्तनांक कम है, और जहां एंगल कम बनेगा वहां ज्यादा बने होगा अपवर्तनांक। Read the following statement and choose the correct option. आपको बता रहा है कि इन दोनों में को पढ़िए और पढ़ने के बाद बताइए कौन सा हमारा सही है।
पहला देखिए क्या, मुर्गी में बाह्य निषेचन होता है, क्या ये बात सही है? और दूसरा लिखा है कि मुर्गी जो है वो ओविपेरस है। बच्चों मैंने पहले भी कहा है ओविपेरस वो एनिमल होते हैं, वो जीव होते हैं जो बताइए क्या देते हैं, अंडे। तो ये तो एकदम सही है, लेकिन क्या मुर्गी में बाह्य निषेचन होता है? नहीं सर, मुर्गी में बाह्य निषेचन नहीं होता। सर मुर्गी में कह सकते हो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, ये गलत है, ये गलत है और ये हमारा सही है, है ना। तो S1 सही है, S1 S2 सही है, ये सही उत्तर होगा ना। ऑप्शन नंबर देखो सी सही उत्तर है कि S2 सही है, S1 गलत है। ऑप्शन नंबर सी हमारा एकदम करेक्ट आंसर होना चाहिए। ठीक है, चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट आइए। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन मछली में होता है। नेक्स्ट आइए, अगला वाला सवाल फटाफट पढ़िए और बताइए सवाल का सही उत्तर किसके साथ जाएगा। आंसर दीजिए। निम्न में से किसका सेवन बढ़ाना आपके भोजन में कार्बोहाइड्रेट का स्तर बढ़ाने के बराबर होता है, है ना। इनमें से आप क्या बढ़ा दो कि आपके भोजन में कार्बोहाइड्रेट बढ़ जाए। जैसे कि पहला ऑप्शन लिखा है मक्का, हरा मटर, सोयाबीन, बादाम। आप बताइए इनमें से क्या बढ़ा दो जिससे कि आपके खाने में कार्बोहाइड्रेट ज्यादा हो जाए। बच्चों कार्बोहाइड्रेट का ज्यादा होने का मतलब होता है अनाज। अगर आप अनाज ज्यादा खाते हो, जैसे कि गेहूं, जौ, मक्का, ये जो हमारे कह सकते हो अनाज होते हैं, इनमें कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होता है। दाल खाते हो प्रोटीन ज्यादा होता है, हरा मटर, मटर की दाल खाते हो, मटर खाते हो प्रोटीन ज्यादा है। सोयाबीन में भी प्रोटीन होता है। तो बच्चों ध्यान रखना, बादाम हो गया और मटर हो गया, ये सब हमारे प्रोटीन के अच्छे सोर्स है। लेकिन जितने अनाज होते हैं जैसे कि मक्का, जौ, बाजरा, गेहूं, ये सब हमारे कार्बोहाइड्रेट के अच्छे सोर्स होते हैं। तो सर इन्होंने अपने खाने में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज्यादा पूछी थी, इसीलिए सवाल का सही आंसर मट्टे के साथ जाना चाहिए। हाँ बिल्कुल एकदम सही है। अगला वाला सवाल पढ़े, बताओ पुष्पों के जनन अंगों के बारे में ए बी सी पार्ट में लिखा है, आपको बताना है कि इनमें से क्या हमारा सही है, है ना। बताइए, इन्होंने ए बी सी में तीन स्टेटमेंट दिए हैं और बोला यह जा रहा है कि बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट किस पार्ट को शो करता है। क्लियर है? चलो बताओ। बोला जा रहा है कि जनन ग्रंथि जिसमें एक से अधिक बीजांड होते हैं वो बताना है, पुरुष का नर जननांग बताना है और पुष्प का जो है मादा जननांग बताना है। आपको बताना है कि इनमें से क्या। देखो एक से अधिक बीजांड 101% ये फीमेल के सत्व सिस्टम में जो ओवरी होता है बीच में पाया जाता है, ये उसका होगा, है ना। तो इसका आंसर ओवरी के साथ जाना चाहिए। और इसके बाद पुरुष का नर जनन मतलब स्टेमेन, ठीक है, जिसमें फिलामेंट और एंथर आता है। इसके बाद देखो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, सर ये हमारा पिस्टल के साथ जाएगा, जिसमें कह सकते हो क्या क्या चीजें आती है, स्टाइल आता है, स्टिग्मा आता है, ओवरी आता है, ये तीन चीजें आती है। तो इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी वाला उत्तर सही होगा। नेक्स्ट आइए अगला, चलो 14 नंबर पढ़िए, आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए क्वेश्चन नंबर 14 का सही उत्तर किसके साथ जाएगा। <laughs> क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को सब लोग शेयर भी करते रहो फटाफट। यस वेरी गुड, अब चौदहवें का आंसर दीजिए सब लोग। Which of the following, read the following statement and choose the correct option. आपको सही कथन पढ़ता ना हरा। पहला देखिए क्या लिखा है, सेब, टमाटर, कीवी, खीरा, आ, आलू, नहीं ये आलू होना चाहिए था, हरा या गलत लिखा है आलू। तो ये सारे के सारे कह सकते हो जो फल सब्जियाँ हैं, इनको हम लोग अगर खाते हैं तो बताइए पहले छिलके छीलना चाहिए, पहले छीलना चाहिए। और आगे लिखा है इन फलों सब्जियों को छीलने से रेशों की मात्रा अधिकतम पाई जाती है छिलकों में, छिलकों में रेशों की मात्रा, रेशे मतलब फाइबर, सर फाइबर की मात्रा अधिक पाई जाती है। आप बताइए इनमें से क्या हमारा सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चों ये बात पहले छीलना तो देखो गलत है, मैं आपको बता दूँ सेब टमाटर क्या हमें छील के खाने चाहिए? आप खुद मुझे बताइए, क्या आलू खीरा हम छील के खाते हैं? नहीं, एक्चुअली में खा तो ऐसे जाते हैं उनमें फाइबर होते हैं। और बच्चों फाइबर का पता है मेन काम क्या होता है? फाइबर का मेन काम होता है आपके पेट में जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है उसको बाहर निकालना। बहुत सारा ऐसा भोजन होता है आपके पेट में जो डाइजेस्ट नहीं होता, तो अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालना ये फाइबर का मेन काम है। और इन्होंने बोला है छीलना ये गलत हो गया, और रेशों की अधिकतम मात्रा पाई जाती है, फाइबर की अधिकतम मात्रा पाई जाती है, ये सही है। तो आंसर इसका जाना चाहिए ए गलत है परंतु आर हमारा सही है, option number D. Okay next आइए लीजिए 15 नंबर आंसर दीजिए। उजाला मौर्य, क्या बात है, Kusum very good very good. अगले वाले सवाल की ओर बढ़िए और बताइए सवाल का सही उत्तर क्या जाएगा। बोला है दो हीटर प्रत्येक पे 100 वाट और 220 वोल्ट अंकित है और इन्हें समांतर क्रम में 220 वोल्ट के साथ जोड़ा जा रहा है, तो बताइए टोटल कितनी शक्ति। मतलब यहाँ पर हमने पावर वाले सोर्स को सीरीज नहीं समांतर में जोड़ा है। तो बच्चों पावर के लिए भी याद कर लो, देखो होता क्या है कि पावर जो है वो रेजिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, है ना। यही रीजन है कि जब हम लोग सीरीज कनेक्शन में जोड़ते हैं ना बच्चों सीरीज में, तो आपको पता है कि सीरीज में रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है R one plus R two. तो मेरे भाई पावर का फॉर्मूला हो जाता है वन अपॉन पी बराबर one upon P one plus one upon P two, उल्टा होता है रेजिस्टेंस का।
और फॉर्मूले से देखिए ना बच्चों, दूसरा समझो, दूसरा जब समांतर कनेक्शन होता है, समांतर यानी पैरेलल में, तो पैरेलल में आपको पता है कि नेट रेजिस्टेंस आर बराबर हो जाता है R one R two divide by R one plus R two. ले अगर यही पावर में पूछा जाता तो उल्टा हो जाता, डायरेक्ट कह सकते हैं P one plus P two. ठीक है, तो आंसर बताइए। अब सीधा सीधा सवाल समझो, एक हजार वॉट के है और कितने हीटर है, दो हीटर है, और इन्हें कैसा जोड़ा जा रहा है, समांतर में। तो मेरे भाई समांतर में पावर डायरेक्ट जुड़ती है, देख लो। तो समांतर में जब पावर ही डायरेक्ट जुड़ रही है तो आप एक एक हजार को डायरेक्ट जोड़कर कितना बना देना, दो हजार बना देना। लेकिन अगर यही क्वेश्चन सीरीज का होता, किसका, सीरीज का, तो सीरीज कनेक्शन में इसकी पावर एक हजार बटे दो होती, याले फॉर्मूले से सवाल सॉल्व होता। तो आपको यह भी देखना है कि पावर वाला सोर्स आप जोड़ कैसे रहे हो, कैसे जोड़ रहे हो। चलो हाँ भाई, सोलहवें नंबर सवाल को वेरी इंपॉर्टेंट करो। यह सवाल अक्सर जो है जब एग्जाम में आता है ना तो लोगों के तोते उड़ जाते हैं, इसलिए उड़ जाते हैं क्योंकि कंफ्यूजन में गलत हो जाता है। तो आप एनसीईआरटी का ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल लिख लीजिए, ये हमारा कह सकते हो कि दसवीं के एनसीईआरटी बायोलॉजी से उठाया गया सवाल है। लेकिन मैं आपको पहले थोड़ा कुछ समझाना चाह रहा हूं, है ना। देखो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि एक तरफ मैंने कुत्ता बनाया और एक तरफ मैंने हाथी बनाया। बच्चों कुत्ता और हाथी की कोशिकाओं में मैं थोड़ा सा अंतर समझना चाह रहा हूं कि इनकी कोशिकाओं में क्या अंतर है, है ना। तो पहला मैंने अंतर पूछा संख्या का कि बताइए दोनों की संख्या किसकी ज्यादा किसकी कम। दूसरा मैंने अंतर पूछा आकार का, आकार या आप लिख लीजिए साइज, साइज मतलब बड़ी है कि छोटी है। और तीसरा मैंने अंतर पूछा शेप कि बताइए कुत्ता और हाथी इन दोनों में से किसकी शेप अलग होगा, कि साइज अलग होगा, कि संख्या अलग होगी, बताइए क्या कहना चाहोगे। तो पता है मैं आपको बताऊं, देखो कुत्ता हो चाहे हाथी हो, दोनों के दोनों हमारे एनिमल हैं, दोनों के दोनों क्या है, एनिमल। तो दोनों में कौन सी कोशिका पाई जाएगी, यूकैरियोटिक कोशिका पाई जाएगी। और मेरे भाई यूकैरियोटिक कोशिका में साइज और शेप सेम रहता है, है ना। ऐसा थोड़ी रहा है कि इसका साइज अलग हो जाएगा हाथी में और कुत्ते में अलग हो जाएगा, नहीं। यूकैरियोटिक कोशिका का साइज और शेप सेम रहता है, लेकिन मेरे दोस्त संख्या तो अलग हो सकती है। देखो हाथी के शरीर बड़े बड़े हैं तो उसके अंडों को बनाने के लिए कोशिकाओं की संख्या ज्यादा लगेगी। तो संख्या के मामले में ध्यान रखना, हाथी में जो पाई जाने वाली कोशिकाओं की संख्या होगी वो ज्यादा होगी।
आप मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? हाथी में पाए जाने वाले कोशिकाओं की संख्या ज्यादा होगी, कुत्ते में कम, लेकिन इनका शेप, कोशिकाओं का आकार और कोशिकाओं का साइज वो सब सेम रहेगा। अब क्वेश्चन को पढ़िए, अब क्वेश्चन को पढ़िए। इन्होंने हाथी ना बोलकर इन्होंने बोला है हाथी और बंदर। पहला पॉइंट समझते हैं, पहला पॉइंट क्या है? अरे बहुत बड़े सवाल है। पहला देखिए, पहला देखिए सही नहीं है इन्होंने पूछा, ठीक है। किसी हाथी में कोशिकाओं की संख्या किसी बंदर की कोशिकाओं की तुलना में अधिक होती है। सर ये एकदम सही है, हाथी में कोशिकाओं की संख्या ज्यादा होगी, बंदर में कम होगी, बात एकदम सही है। अरे बी, हाथी की कोशिकाओं का साइज बंदर की कोशिकाओं की साइज में बड़ा होना गलत। भाई है तो दोनों एनिमल, दोनों एनिमल है, और जब दोनों एनिमल है तो बताइए गलत हो गया। अरे ये इसके बाद क्या है सर? इसके बाद है हाथी की कोशिकाओं की आकृति, आकृति का मतलब शेप, वो बंदर की कोशिकाओं की आकृति से भिन्न होगी। अरे क्यों भिन्न होगी जब दोनों एनिमल हैं, दोनों एनिमल है तो क्यों भिन्न होगी? तो ये भी गलत हो गया। तो इस सवाल में जो सही आंसर जाएगा वो आएगा बी और सी हमारा गलत है। ध्यान रखना बी और सी हमारा क्या है, गलत है। तो ऑप्शन नंबर हमारा किसके साथ जाएगा, सी वाला उत्तर। भाई साहब फिर से सुन लीजिए इन्होंने क्या पूछा था, इन्होंने गलत पूछा था, गलत हमें मिल गया बी और सी। बोलो भाई सबको क्लियर हो गया ना पूरा का पूरा सवाल? तो कभी भी इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, हाँ इस सवाल को आप धोखे से भी गुणसूत्र से मैच मत करा लीजिएगा। अरे गुणसूत्र एक अलग चीज होती है और जो सेल्स पाई जाती है, कोशिका पाई जाती है मेरे भाई, वो दूसरी चीज होती है। चलो अब ये वाला सवाल बताइए, इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा? सत्रहवां नंबर, आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा। बच्चों बोला जा रहा है एक्स कोई पौधा है, एक्स कोई पौधा है, अरे जो ऑटोट्रॉप के साथ साथ हेटेरोट्रॉप भी है, मतलब वो कभी कभी स्वयं भी भोजन बना लेता है और कभी कभी किसी दूसरे का भी खा लेता है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? कभी कभी वो स्वयं भी भोजन बना लेता है, कभी कभी दूसरे भी खा लेता है, कभी कभी वो ऑटोट्रॉप भी बन जाता है, कभी कभी हेटेरोट्रॉप। बताइए आंसर क्या है? तो फंगस के बारे में तो पता ही है, ये पूरी तरह से क्या है, तो कहना फंगस पूरी तरह से हेटेरोट्रॉप है, पूरी तरह से हेटेरोट्रॉप है। ध्यान रखना ये मरे हुए जीवों को खा लेता है, इसीलिए ध्यान रखना इसको हम क्या नाम से जाना जाता है, मृतपोषी के नाम से जाना जाता है। अरे कुस्कुटा बच्चों, कुस्कुटा पूरी तरह से ये भी हेटेरोट्रॉप है। अरे क्यों ये हेटेरोट्रॉप है? क्योंकि ये दूसरों पर जिंदा रहता है। कुस्कुटा अमर बेल के नाम से जाना जाता है। ये तरह का क्या है, तो कहता है ये हमारा परजीवी प्लांट है, पैरासाइट्स है। ये पूरा दूसरी तरह पे, दूसरे पर ही निर्भर करता है। शैवाल क्या है बताइए, तो कहना शैवाल ये ऑटोट्रॉप है, एल्गी बोलते हैं इसको। ये अपना भोजन स्वयं बनाता है, है खुद बनाएगा खुद खाएगा।
लेकिन आपको पता है ये जो पिचर प्लांट होते हैं, पिचर प्लांट है ना, ये पिचर प्लांट ना होते तो पौधे जैसे ही है, लेकिन ये वो प्लांट होते हैं जो अपना भोजन स्वयं भी बनाते हैं, ऑटोट्रॉप भी। लेकिन कई बार क्या करते हैं कि जब भी कभी कोई कोई छोटा सा कीड़ा, कॉकरोच है, मक्खी, मच्छर, समझे, मधुमक्खी इनके पास पहुंचती है तो पटाख से जो है लपट के खा लेते अरे तो ध्यान रखना ये हमारे कह सकते हो हेटेरोट्रॉप की कैटेगरी में आते हैं, ये दोनों कैटेगरी में आते हैं। पिचर प्लांट के नाम से जाना जाता है घटपर्णी पौधा। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, चलो नेक्स्ट आइए, अगला आंसर दीजिए अठारहवां। क्लियर हो गया पिछला वाला सवाल? क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को लाइक भी कर दो सब लोग फटाफट, और जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर भी कर दीजिए। बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या होना चाहिए। लंबी भूख के दौरान भोज्य पदार्थों के उपयोग किए जाने का सही क्रम क्या है? मतलब मान लीजिए आपको बहुत तेज भूख लगी है और बहुत लंबे समय से भूख लगी है। देखो बहुत तेज भूख तभी लगेगी ना जब बहुत लंबे समय से हो, है ना। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते जो खाना तो देखते जिनकी भूख लग जाती है, है आपके सामने मुर्गा भात पड़ा हुआ है, लग जाएगी बहुत तेज भूख। मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं उनकी बात कर रहा हूं जिन्होंने 10-12 घंटे से कुछ नहीं खाया। तो बच्चों जब आप बहुत ज्यादा देर तक कुछ नहीं खाते हो तो ध्यान रखना आपका जो शरीर है वो किन चीजों को पहले यूज करके एनर्जी बनाता है। तो ध्यान रखना आपका शरीर सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट को यूज करता है, सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट को यूज करता है अपने आपको शरीर में एनर्जी देने के लिए। उसके बाद यूज करता है वो फैट को, और फैट के बाद यूज करता है ध्यान रखना वो प्रोटीन को। ठीक है, तो आंसर इसका किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी के साथ। देखो फैट थोड़ा देर बाद जो है यूटिलाइज होता है, मतलब कहने का ये है कि ये लंबे समय बाद ऊर्जा देता है, लेकिन यूटिलाइजेशन पहले ही इसका शुरू हो चुका होता है। ऐसा मेरे भाई इसलिए होता है क्योंकि ये हमारे शरीर में पहले से ही विद्यमान होता है, और जैसे कार्बोहाइड्रेट पहुंचता है तो कार्बोहाइड्रेट के पहुंचने के बाद आपको एनर्जी उसी से मिलेगी, लेकिन फैट का कह सकते हो लगातार एनर्जी देना चलता ही रहता है। प्रोटीन, प्रोटीन के तोड़ना थोड़ा ज्यादा समय ले लेता है। ऑप्शन नंबर हमारा डी वाला उत्तर जाएगा, कार्बोहाइड्रेट, फैट और फिर protein, option number D. Next time चलो उन्नीसवां नंबर पढ़िए जल्दी से, बताइए क्वेश्चन नंबर 19 का सही उत्तर किसके साथ जाएगा। जेड एक ऐसा सूक्ष्म जीव है जो मानव तथा अन्य जंतुओं के आहार नाल में होता है। बिल्कुल एकदम सही बात है। तो बताइए भोजन के पाचन में सहायता करता है जेट क्या है? हरा, आपको पता है आपके शरीर में भी एक बैक्टीरिया पाया जाता है जो विटामिन के का निर्माण करता है।
बच्चों ध्यान रखना, आपके शरीर में बड़ी आंत में, ध्यान रखना बड़ी आंत में एक बैक्टीरिया पाया जाता है, उस बैक्टीरिया का नाम होता है ई कोलाई बैक्टीरिया। बच्चों ई कोलाई बैक्टीरिया ना ये जल प्रदूषण का सूचक भी है। कई बार सवाल आएगा जल प्रदूषण का सूचक क्या होता है, ई कोलाई बैक्टीरिया। याद रखना ये बैक्टीरिया आपके भोजन को तोड़कर विटामिन के का फॉर्मेशन करता है, और साथ साथ तोड़ना, भोजन का तोड़ना है क्या, आप मुझे बताइए भोजन का तोड़ना क्या है? तो कहना भोजन का तोड़ना ही तो पाचन है। <laughs> भोजन का तोड़ना क्या है? पाचन। तो ई कोलाई बैक्टीरिया क्या काम करता है कि आपका जो बचा हुआ भोजन है, जिसको आपका शरीर कहता है ले जाओ मेरी नजरों से, आज के बाद इस लड़के का जिसने चेहरा देखा, मैं उस भानु प्रताप वाला वो डायलॉग आपने नहीं सुना, सेम वही चीज यहाँ पर होती है कि जो खाना खराब हो जाता है, शरीर जिसको बाहर फेंकना चाहता है, ये बैक्टीरिया उस खराब खाने को भी तोड़कर विटामिन के हमें दे देता है। तो तोड़ना ही तो पाचन है, इसीलिए इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए होगा। बैक्टीरिया या बैक्टीरिया ध्यान रखना, वह जल प्रदूषण का सूचक भी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, आंसर दीजिए। हम्म, चलो बताओ। हाँ थोड़ा ध्यान से पढ़ना भैया, बहुत बढ़िया सवाल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आंसर दीजिए और बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या होगा। आहा, which of the following statement correctly describe the function of the transpiration in the plant? पौधे में वाष्प उत्सर्जन को कार्य को बताइए सही प्रकार से व्याख्या कौन करता है? वाष्प उत्सर्जन मतलब वाष्प का उत्सर्जन। पहला लिखा है ये पानी को ठंडा कर दे, पौधे को ये तो हंड्रेड वन परसेंट सही है। मैं पहले बता दूँ, जहाँ जहाँ कहीं पर भी वाष्प उत्सर्जन हो रहा है, इवापोरेशन हो रहा है, वहाँ ठंडक आएगी। समुद्र के आसपास का क्षेत्र ठंडा क्यों होता है? पानी वाष्पीकृत होता रहता है, है ये तो सही है। जल तथा खनिज के अवशोषण और इसको कह सकते हो डिस्ट्रीब्यूशन को में सहायता, ये भी एकदम सही है। वाष्प उत्सर्जन जो है ना, अगर नहीं होगा तो आप बताइए जो जल का और अन्य खनिजों का अवशोषण है वो कैसे होगा? आप इस बात को ऐसे समझो, मैं मान लीजिए पौधा हूँ, तो मेरे पास जो एक्स्ट्रा पानी है जब तक मैं बाहर निकालूँगा नहीं तो जमीन से एक्स्ट्रा पानी खींचूँगा नहीं, और जमीन से एक्स्ट्रा पानी नहीं खींचूँगा तो बताइए मुझे मिनरल्स कहाँ से मिलेंगे? वही बात इन्होंने बोली है। अरे ये यह पर्यावरण के साथ गैसों के एक्सचेंज में मदद करता है, बिल्कुल एकदम सही। जब वाष्प उत्सर्जन होता है ना तो प्लांट के अंदर की जो ऑक्सीजन गैस है वो भी बाहर निकल जाती है। ये सारे के सारे स्टेटमेंट हमारे सही लिखे हुए हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट आइए, ठीक है, इक्कीस नंबर सवाल, बच्चा 21 नंबर सवाल में वर्क पावर और एनर्जी का क्वेश्चन है, मतलब तुम्हें अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी आप आंसर बता पाओगे। और फिर से एक बार सुन लीजिए पहले दोस्तों, जब आप कहते हैं वर्क, वर्क होता है बल गुणे विस्थापन, और आगे बताइए क्या होता है, तो कहना आगे होता है cos theta, F D cos theta, यही तो हमारा वर्क डन है, हम्म, यही तो हमारा कार्य है। क्या कहने चाहिए जनता, है ना? देखो यार ऐसे मजा नहीं आ रहा, है ना? आप पहले सब लोग एक बार सेशन को फटाफट जल्दी से शेयर कर दो ताकि आप लोग कम से कम डेढ़ सौ प्लस तो हो जाए। तो जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट लाइक भी कर देना। ईमानदारी के साथ बताओ, आप क्वेश्चन का लेवल देखिए और फिर डिसाइड कीजिए कि ये जो क्वेश्चन का लेवल है वो आपको क्या कहीं यूट्यूब पर मिल रहा है। अभी भी वही वाले सवाल चल रहा है, थीटा 90 कार्य जीरो है। ये सवाल देखिए, किसी वस्तु पे बल ने बिना विस्थापन के कार्य कर दिया। अच्छा, बल ने बिना विस्थापन के कार्य कर दिया, देखिए कितना बकवास आंसर लिखा है, बिना किसी विस्थापन के कार्य कर दिया। आप बताओ अगर विस्थापन जीरो होगा तो कार्य भी तो जीरो, तो जो लाइन बोली जा रही है बिना विस्थापन के कार्य हो गया, गलत सर, नहीं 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 गलत है, बिना विस्थापन के कभी आज तक कार्य हो ही नहीं सकता। अच्छा, जब कोई वस्तु विस्थापित होती है, ओनली when, जब देखो अगर ओनली when लगा दिया गलत हो गया, सिर्फ विस्थापन ही आ जाएगा, है कार्य जीरो हो जाएगा, मतलब बल जीरो हो जाएगा, तब भी तो कार्य जीरो। आप देखो जैसे कि मान लीजिए ये एक वस्तु है और ये वस्तु जो है कांस्टेंट वेलोसिटी से आगे बढ़ रही है, कांस्टेंट वेलोसिटी से आगे बढ़ रही है, तो मेरे भाई कांस्टेंट वेलोसिटी से आगे बढ़ रही है तो इसमें विस्थापन एक्स तो आएगा बट इसमें कार्य जीरो होगा, क्योंकि कांस्टेंट वेलोसिटी से आगे बढ़ना मतलब एक्सेलरेशन जीरो, और एक्सेलरेशन जीरो तो फोर्स भी जीरो। आप बात समझ रहे हैं ना सर? गलत है, गलत है। Only when force is acted, जब ए, केवल तभी जब बल कार्य किया जाए, नहीं जरूरी नहीं है कि बल काम हो रहा हो तो वहां कार्य हो जाए, नहीं। जैसे कि ये बोर्ड है, इस बोर्ड पे मैं 100 न्यूटन का बल लगा रहा हूं, ए बेटा जय मां काली, क्या ये बोर्ड चले जाएगा क्या? नहीं, मुझसे नहीं चलेगा यार, विस्थापन नहीं आएगा। जब तक विस्थापन नहीं आएगा तुम्हारे फोर्स लगाने से कोई मतलब नहीं मेरे दोस्त। उपरोक्त से कोई भी गलत, ये तो बकवास, ये तो तीनों का ही, तो ये सारे उत्तर जो है हमारे कह सकते हो गलत है, इनमें से कोई भी हमें कार्य को अच्छी परिभाषा नहीं देता। Option number D. Guruji app पर मॉक टेस्ट बढ़ाओ, बढ़ जाएंगे बच्चा, काम चल रहा है, बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे, लेकिन हम पहले से आपके, आपको आके नहीं बता सकते, इंटरनली काम हो रहा है। अरे कभी मैं अनाउंस जरूर करूंगा कि मॉक टेस्ट बढ़ाने के लिए, आप परेशान मत होइए, ओके। और जब हो जाएंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि आप देख लो जाके हो गए।
ठीक है, चलो अगला वाला सवाल बताइए, बाईसवां नंबर बताइए क्या कहता। और मैं ए, कोशिश ही कर रहा हूं कि जो मॉक टेस्ट मैं ए, बढ़वाने वाला हूं उनमें मैं साइंस के मॉक टेस्ट भी डालने वाला हूं। क्योंकि है क्या ना कि आप लोगों को साइंस ना, मैं सोच रहा हूं कि अपने एप्लीकेशन में एक साइंस का मॉक टेस्ट सीरीज चला दूं, बीस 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 क्वेश्चन के कम से कम सौ मॉक टेस्ट डलवा दूं। चलेगा काम? बताइए, ये मैंने प्लान किया हुआ था। सवाल देखो क्या लिखा हुआ, गलत कथन बताइए कि गलत कथन क्या है। हरा बच्चों लिखा है गर्म किए जाने पर चुंबक अपने गुण धर्म खो देता है, ये तो सर सही है। जब जब किसी चुंबक का टेम्परेचर तुम बढ़ाओगे बच्चों ध्यान रखना उसका जो मैग्नेटिज्म है सर, उसका जो मैग्नेटिज्म है वो कम होगा, ये सही है सर। बार मैग्नेट हरा बार चुंबक जोड़ने के लिए इस तरह से रखा जाना चाहिए कि विजाती ध्रुव, विजाती ध्रुव का मतलब अपोजिट ध्रुव एक साथ हो, एकदम सही। अगर कोई बार मैग्नेट है उसको आप तभी जोड़ के रख सकते हो जब अपोजिट पोल पास पास हो, विजाती ध्रुव या अनलाइक पोल्स। चलो ये सही है सर। चुंबक के समान ध्रुव एक दूसरे को रिपल करते हैं, ये भी सही है सर, ये भी सही है। ये तीनों स्टेटमेंट आपने सही लिखे। और आगे लिखा है निकल कोबाल्ट चुंबक से आकर्षित नहीं होते, गलत। सुनिए ध्यान से, फेरस हो गया, निकल हो गया, कोबाल्ट हो गया, ये सब हमारे कह सकते हो फेरोमैग्नेटिक होते हैं। फेरोमैग्नेटिक को बताइए हम हिंदी में क्या बोलते हैं? लौह चुंबकीय पदार्थ बोलते हैं। और जितने भी हमारे लौह चुंबकीय पदार्थ होते हैं ना, ध्यान रखिएगा वो सब चुंबक आकर्षित करता है। और इन्होंने बोला है आकर्षित नहीं करते, इसलिए ये सवाल गलत हो जाएगा। और बच्चों गलत है इसीलिए ये क्वेश्चन का आंसर सही है। ठीक है, गलत पूछा गया था। हाँ भाई, बहुत दिनों से मैं कोशिश कर रहा था, हिम्मत जुटा रहा था कि मैं ये वाला सवाल लेके आ पाऊं। आज फाइनली मेरे पास वो हिम्मत आ गई है और मैं आपके सामने ये वाला सवाल लेके आ रहा हूं, है ना। एक नया सवाल, एक बढ़िया सवाल, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप सब लोगों को ऑप्टिक्स के बारे में बहुत सारा ज्ञान हो चुका है। अब बारी है कुछ और नए ज्ञान के लिए, है ना। सवाल देखो क्या लिखा हुआ है, एक वस्तु को उत्तल लेंस के सामने इस तरह से रखा जाता है, जैसे कि मान लीजिए ये वस्तु है, ये उत्तल लेंस है, और उत्तल लेंस के सामने हमने वस्तु को इस तरह से रखा है, इस तरह से रखा है कि इसका रखा जाता है कि इसकी वास्तविक और आवर्धित छवि दूसरी तरफ बने, दूसरी तरफ बने। फिर आगे लिखा है यदि उत्तल लेंस के शीर्ष भाग को काला कर दे, यानी ये जो शीर्ष वाला भाग है, इस शीर्ष वाले भाग को हमने बताइए क्या कर दिया, काला, काला कर दिया। तो बच्चों अगर ये शीर्ष वाला भाग हमने ब्लैक कर दिया बच्चों, तो इसका ये जो इमेज, ये इमेज यहां बनेगा उल्टा आवर्धित, यानी बड़ा बनेगा इस तरह से। तो क्या हमारा आंसर सही है?
ओके, पहला है आवर्धन कम हो जाएगा, दूसरा है आधा शीर्ष गायब हो जाएगा, आधा गायब हो जाएगा ऐसा बोला जा रहा है, है। तीसरा है निचला आधा हिस्सा गायब हो जाएगा, आधा निचला हिस्सा, और छवि का चमकीलापन कम हो जाएगा, चमकीलापन कम हो जाएगा, ब्राइटनेस कम हो जाएगी। आपको बताना है क्या सही है। ओके, तो माफ करिएगा भाई, मैंने कहा ना ये थोड़ा आप लोग के लिए नया था, मैंने आज तक नहीं सॉल्व कराया था, है ना, मैंने हिम्मत लाई। बच्चों इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा, चम, ए, जो इमेज है उसका चमकीलापन कम हो जाएगा। अब आप कहोगे कैसे? देखो बच्चों, इमेज बनाने के लिए हमें जरूरी ये होता है कि हमारी दो रे आपस में टकरा जाए या मिल जाए। तो बच्चों जो रे यहां से जा रही थी, हो सकता है कि वो रे कहीं और से जाएगी, यहां से चली जाएगी ऐसे, या हो सकता है कि याले पॉइंट से ऐसे चली जाएगी। आप बात समझो, तो रे तो आपस में मिल जाएगी, लेकिन जितनी नंबर्स ऑफ रे, जितना परसेंटेज ऑफ रे जाना चाहिए उतना परसेंटेज ऑफ रे नहीं जाएगा। जैसे कि अगर ये वस्तु रखी है तो 50% रे ऊपर से जा रही थी इससे अपवर्तित होकर, और 50% रे मान लीजिए नीचे से जा रही थी, तो भैया 50% ही तो रे पहुंचेगी आगे। तो जब परसेंटेज ऑफ रे आगे कम पहुंच रही है तो इमेज तो वैसे ही बनेगा, लेकिन ध्यान रखना इमेज में जो ब्राइटनेस आएगी, इमेज में जो शार्पनेस आएगी वो उतनी नहीं रहेगी जितनी पहले थी। इसीलिए इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा, the brightness of image will be reduced. और ये क्लियर है कि अगर आपने पूरा आधा भाग काला पेंट किया है तो 50% कम हो जाएगी, ये बात एकदम सही है। बताइए जल्दी बताइए, क्लियर है ना? तो इमेज बनाने के लिए जरूरी नहीं है कि ये वाला भाग हमें चाहिए, नहीं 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 नहीं, हम तो रिफ्रैक्शन कहीं से भी करवा सकते हैं, किसी भी पॉइंट से करवा सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है मेरे दोस्त कि जितनी परसेंटेज ऑफ रे यहां पहुंचनी चाहिए थी उतनी नहीं पहुंचेगी, उसकी आधी पहुंचेगी। इसीलिए सर उसका जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी। चलो 24 नंबर सवाल होते हैं, समझ में आ रहा है ना भैया पिछला वाला सवाल? सर साउंड थोड़ा बढ़ा दीजिए, बढ़ा हुआ साउंड है यार, कम नहीं है, क्लियर है एकदम। <laughs> चलो हाँ भाई, अब ये वाला सवाल देखिए, ये भी सवाल बहुत बढ़िया है। अरे उल्लू क्या लिखा हुआ है? उल्लू जैसा पक्षी रात में बहुत अच्छी तरह से देखता है लेकिन दिन में दौरान नहीं। पहले बताओ क्या ये बात सही लिखी है? अरे अच्छा एक बात बताओ, उल्लू जो होता है वो दिन में देखता है अच्छा कि रात में? तो कहना उल्लू रात में अच्छा देखता है। ये बात एकदम सही लिखी है, बचपन से जवानी से हम पढ़ते चले आ रहे हैं तो उल्लू रात में देखता है। अब सुनो रात में क्यों देखता है? आपकी आंखों में दो तरह की सेल्स पाई जाती है, उनमें से एक होती है रोड सेल और ध्यान रखना दूसरी होती है कोन सेल। आपको पता है ये बात? ध्यान रखना रोड सेल, ये, ये रोड सेल सर ये दिखाती है आपको ब्लैक और व्हाइट, ब्लैक एंड व्हाइट दिखाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है रोड सेल। और कोन सेल, ध्यान रखना कोन सेल आपको दिखाती है कलर।
रंग, है ना। बच्चों ध्यान रखना, ब्लैक एंड व्हाइट ये दिखता है रात में, और कोन सेल कलर, कलर ये दिखता है आपको दिन में। तो बच्चों जो उल्लू होता है ना, उल्लू, तो उल्लू रात में क्यों देख पाता है? सर उल्लू रात में इसलिए देख पाता है क्योंकि उसकी रोड सेल की संख्या ज्यादा होती है। उल्लू में रोड सेल की संख्या ज्यादा होती है और उल्लू में कोन सेल की संख्या कम होती है, इसीलिए उल्लू रात में ज्यादा अच्छा देखता है, दिन में नहीं। तो आगे लिखा हुआ है night bird have a few cone cell, few cone cell and large number of rod cell. क्या बात है, मजा आ गया भैया। <laughs> लिखा है ना, देखो few cone cell and large number of rod cell. आप मेरी बात स-, यही तो रीजन है, ठीक है। तो इसका मतलब ये बात इन्होंने एकदम सही कही और सटीक रीजन के साथ कही कि रात के पक्षी में शंकु कोशिकाएं कम होती है और जो हमारी कह सकते हो रोड सेल है, अच्छा यार रोड सेल लिखा होना चाहिए था, है ना, तो रोड सेल संख्या में ज्यादा होती है। तो ये बात एकदम सही लिखी है, रीजन भी एकदम सही है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इनसे बीमारियां भी होती है, जब आपको नाइट ब्लाइंडनेस होता है तो रोड सेल डैमेज होती है, कलर ब्लाइंडनेस होता है तो कोन सेल डैमेज होती है, है ना। तो ये सब बीमारियों के नाम भी याद कर लेना। चलो अगले वाले सवाल की ओर बढ़िए, 25 नंबर बताइए, आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए, है ना। बच्चों साउंड वाले चैप्टर का सवाल है, साउंड वाला चैप्टर क्लियर है ना। साउंड की स्पीड टेम्परेचर के रूट टी के समानुपाती होती है, साउंड की स्पीड डेंसिटी के अंडर रूट रो के समानुपाती होती है, ऐसे ही ना, अंडर रूट रो के वित्त समानुपाती होती है। तो लिखा हुआ है ध्वनि की गति ठंडे सर्दियों के दिन की तुलना में गर्मियों के दिन में अधिक होती है। क्या बात है, एकदम सही है, एकदम सही है। आप देखो ठंडे सर्दियों की तुलना में गर्मी के दिन में अधिक होती है। क्यों भाई गर्मी में क्यों अधिक होती है? अरे यार गर्मी में टेम्परेचर ज्यादा है, टेम्परेचर ज्यादा है तो स्पीड ज्यादा है। अच्छा गर्म हवा का घनत्व, गर्म हवा का घनत्व ठंडी हवा से कम होता है। बच्चों गर्म हवा आपको पता है कि जो गर्म हवा है वो फैल जाती है, तो जैसी हवा गर्म होगी तो डेंसिटी कम होगी, और डेंसिटी कम होगी तो स्पीड ज्यादा होगी। अरे रीजन भी एकदम सही है, रीजन भी एकदम सही है, इसीलिए इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल एकदम सही। काफी सारे लोगों ने इस सवाल का बिल्कुल एकदम सही और सटीक आंसर दिया। चलो बताइए 26 नंबर क्वेश्चन, आंसर जल्दी से दीजिए और बताइए क्वेश्चन नंबर 26 का सही उत्तर किसके साथ करना चाहिए, है ना। ऐसे सवालों में जब एक क्वेश्चन, एक ऑप्शन गलत हो जाता है ना, तो सवाल ऑटोमेटिक सही हो जाता है। सवाल दे दीजिए, दिए गए, हाँ दोनों स्टेटमेंट पढ़िए। एक विद्युत परिपथ में स्विच विद्युत धारा का स्रोत होता है। इन्होंने एक बड़ी बेकार सी लाइन बोली है, इतनी ज्यादा गलत, इतनी ज्यादा भद्दी लाइन है कि क्या बोला जाए। बताइए, इन्होंने बोला एक विद्युत परिपथ में स्विच विद्युत धारा का स्रोत होता है। अरे यार, तुम जो स्विच ऐसे खोलते बंद करते हो, क्या वो विद्युत धारा का स्रोत होता है? बताइए जरा, किस किताब में लिखा है कि स्विच से धारा बहती है? अरे धारा बहती है बैटरी से। स्विच तो क्यों लगाया जाता है? स्विच इसलिए लगाया जाता है ताकि परिपथ को वो क्लोज कर सके। तो इन्होंने जो बोला है ना ये लाइन कि विद्युत परिपथ में स्विच धारा का स्रोत होता है, सर ये गलत लाइन बोली है, गलत लाइन बोली, ठीक है। अच्छा दूसरा देखिए, जब स्विच ओपन होता है, खुला होता है, तो टर्मिनल के बीच वायु विच्छेद विद्युत के प्रवाह को रोकता है। हाँ ये बात एकदम सही है। देखो होता क्या है कि जैसे कि मैं मान लीजिए यहां पर इस तरह से स्विच लगा दूं और यहां आगे बल्ब लगा दूं, है, यहां पर बैटरी लगा दूं, तो बच्चों जब ये स्विच ओपन होता है ना तो इसके बीच में क्या रहेगा? इसके बीच में एयर, और आपको पता है कि एयर जो है वो इलेक्ट्रिसिटी की क्या होती है? कुचालक होती है। तो जब एयर इलेक्ट्रिसिटी की कुचालक हो जाएगी तो क्या करंट बह पाएगी? बोलो बह पाएगी? नहीं सर। इसीलिए ये लाइन लिखी है ना, जब स्विच खुला होता है तो टर्मिनल के बीच वायु का विच्छेद यानी अलग होता है जो विद्युत प्रवाह को रोकता है। सर ये बात एकदम सही है, ये बात एकदम सही है। तो आंसर किसके साथ जाएगा? आंसर जाएगा पहला वाला गलत है लेकिन आर हमारा सही है, रीजन सही है, ऑप्शन नंबर सी। ओके 27 नंबर, जल्दी जल्दी फटाफट पढ़िए और बताइए क्वेश्चन नंबर 27 का उत्तर क्या होगा। आंसर दीजिए, बताइए क्या बोला जा रहा है। एक chemical reaction does not involve, मतलब किसी केमिकल रिएक्शन में क्या इन्वॉल्व नहीं है, है ना। पहला लिखा है, सारे स्टेटमेंट पढ़ने होंगे और बताना होगा कि क्या इन्वॉल्व नहीं है। पहला देखिए क्या, पहला लिखा है कि फॉर्मेशन ऑफ न्यू सब्सटेंस, अभिक्रियाओं की तुलना में पूर्णतः भिन्न गुण वाले पदार्थ बनते हैं। हाँ ये तो एकदम सही है यार, भिन्न गुण वाले पदार्थ बनते हैं। नाइट्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाइए पानी बन जाता है, दो गैसों को मिलाने से लिक्विड बन गया। भिन्न गुण वाले पदार्थ बनते हैं केमिकल रिएक्शन में, एकदम सही। पुराने रासायनिक बंधों का टूटना, अरे यार ये भी एकदम सही है। केमिकल रिएक्शन में पुराने रासायनिक बंध टूटते ही तो है, नए उत्पाद को बनाने के लिए अभिकारक के परमाणु की पुनः व्यवस्था, ये भी एकदम सही है, रीअरेंजमेंट। ओके, कई बार क्या होता है कि किसी में स्ट्रक्चर दूसरी होती है, दूसरे में दूसरी होती है। आप बताइए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने मिलकर पानी बनाया, तो क्या हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की स्ट्रक्चर जैसी थी वैसी क्या हमारे पानी में होती है? नहीं, रीअरेंज होते हैं। अरे ये नए उत्पाद बनाने के लिए एक तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु में दूसरे तत्व के परमाणु बदल जाते हैं, गलत। बच्चा, तत्व के परमाणु अलग नहीं होते। आप बताओ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलाके जब पानी बना तो पानी में भी तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, क्या परमाणु तत्व के परमाणु अलग हुए क्या? नहीं सर, ये स्टेटमेंट हमारे गलत है। तत्व का परमाणु अलग नहीं होते, इन्होंने बोला बदल जाते हैं, एटम थोड़ी ना बदलेंगे। बताओ, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन को जोड़ दो, अमोनिया बन जाएगा, लेकिन अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन भी तो एटम रहेंगे, अलग थोड़ी ना हो जाएंगे एटम। चलो ये उत्तर दीजिए। ये उत्तर तो मैं आपको डायरेक्ट देना सिखाया हूं, कई बार मैंने आपको सिखाया भी है, है ना, और आज भी मैं आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन के आंसर एकदम डायरेक्ट देना सिखाऊंगा। क्या बात है, थोड़ा एक बार सेशन को लाइट वाइट कर दीजिए सब लोग फटाफट, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया फटाफट शेयर भी कर दो। बोला जा रहा है एक प्रक्षेप की सीमा मतलब रेंज है ना, रेंज बोला जा रहा है 40 मीटर है और अधिकतम हाइट कितनी है, मैक्सिमम हाइट 10 मीटर है। तो बताइए वह एंगल जिस पर इसको फेंटा जाता है, है ना, तो याद करो एक बार नहीं दसियों बार मैंने आपको ये बात बताई है कि जब भी कभी आर बराबर एन एच होता है तो याद करिए टेन थीटा बराबर कितना होता है, फोर बाई एन। इसको याद कर लो, रट लो, समझ लो, ठीक है। रेंज 40 हाइट 10, तो बताइए एन बराबर कितना हो गया सर, एन बराबर हो गया 4, रेंज हाइट की 4 गुनी है। तो जैसे ही आप यहां एन की वैल्यू 4 रखोगे तो four by four, four by four one, और 1 होता है तो थीटा कितना हो रहा 45, थीटा 45 है। चलो नेक्स्ट आइए 29 नंबर अटेम्प्ट कीजिए, है ना। इसको तो आप बता सकते हो यार, मैं थोड़ा समय दूंगा आप लोगों को, है। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि जो रिएक्शंस दी रही है ना, आप उसको जरा बैलेंस करके दिखाइए, कौन सी रिएक्शन बैलेंस है। तो जब भी कभी आपके सामने ऐसा सवाल आ जाए कि बैलेंस रिएक्शन मुझे बनाओ, तो आप लोग अनबैलेंस वाली छाट लिया करो, अनबैलेंस कौन सी है, बस बैलेंस वाली ऑटोमेटिक क्लियर हो जाए। और अनबैलेंस छाटना थोड़ा ज्यादा आसान है, अनबैलेंस छाटना थोड़ा सा ज्यादा आसान है। ज्यादा आसान कैसे मैं आपको बताता हूं। जैसे कि आप यहां देखो 4 दूनी 8 कार्बन है, जबकि यहां केवल 5 कार्बन है, तो 101% ये बैलेंस नहीं है। आप मेरी बात समझो, ये बैलेंस नहीं है। इसके बाद यहां 2 सोडियम है, यहां 2 सोडियम है, यहां 2 कार्बन है, यहां 2 कार्बन है, है ना, यहां 2 हाइड्रोजन है, यहां 2 हाइड्रोजन है। ऑक्सीजन देखिए 3 दूनी 6, तीन चार छह। अरे वाह, ये तो बैलेंस हो गया, ये पूरा बैलेंस है, ए वाला पूरा बैलेंस है, चेक कर लो जल्दी से। है हमें बैलेंस, अच्छा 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 अच्छा, सॉरी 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 सॉरी, हमें ना कौन सी रिएक्शन पता करनी थी, हमें रिएक्शन पता करनी थी जो संतुलित नहीं है। तो ये वाली तो पूरी तरह से संतुलित है भैया, ये वाली पूरी तरह संतुलित है, ये तो और भी आसान हो गया। तो हमें सीधा सीधा मिल गया कि ये वाली संतुलित नहीं है, इसीलिए सवाल का सही उत्तर हमारा बी उत्तर हो जाएगा। ओके चलो नेक्स्ट, हाँ थर्टी नंबर। मेरे दोस्त कईयों बार इस तरह के सवाल भी आते हैं, मैंने एनसीईआरटी से उठाया है, है ना। कई बार क्या होता है कि एनसीईआरटी के जो डायग्राम है ना, वो डायग्राम हमें डायरेक्ट ऐसे ही लेने पड़ जाते हैं। और आप क्वेश्चन का पहले इमेज बताइए, इमेज सबको क्लियर है नहीं क्लियर है? नहीं क्लियर है तो मैं एक बार बना दूंगा, कोई मुझे दिक्कत और कोई आपत्ति नहीं है, है ना। ऐसे सवाल आपको आने चाहिए। कई बार क्या होता है, स्टेटमेंट बेस्ड सवाल आते हैं और स्टेटमेंट बेस्ड सवाल को समझना, उनको सॉल्व करना अपने आप में एक बढ़िया चैलेंजिंग काम है, है ना। कुछ इस तरह से डायग्राम दिया गया है, यहां पर 12 ओम का रेजिस्टेंस है, 12 ओम का है और यहां पर 4 ओम का है। यहां पर 8 ओम का रेजिस्टेंस है, बैटरी नहीं पता, लेकिन यहां से जो धारा आ रही है वो 8 एम्पियर की धारा आ रही है। यहां पर इन्होंने पॉइंट दिया है P, यहां पर पॉइंट दिया है Q, यहां पर पॉइंट दिया है A, यहां पर पॉइंट दिया है B। चलो अब स्टेटमेंट बताइए कि कौन सा सही है, ठीक है। पहला लिखा है बिंदु P और Q के बीच नेट रेजिस्टेंस 4 ओम है। अरे भैया 12 और 12 को पैरेलल में जोड़ो क्या 4 आएगा, बताओ। है 12 और 4 को पैरेलल में जोड़ो, 12 और 4 को पैरेलल में जोड़ो तो मेरे भाई इसका पैरेलल 3 ओम आएगा। तो पहला वाला स्टेटमेंट तो 101% गलत हो गया। अब ये 3 ओम आ गया, 8 ये 4, तो अगर आपसे ए और बी के बीच पूछा जाता कितना रेजिस्टेंस है, ए बी, ए और बी, तो कहना ए और बी के बीच अगर रेजिस्टेंस पूछा जाता तो ऊपर वाले रास्ते में देखो चार बारह, चार बारह का समांतर 3 और 3 और 1 4, तो ये 4 हो जाता, 4 ओम ए और बी, तो ए और बी के बीच 8 ओम कहना गलत है। बच्चों 4 ओम में धारा 0.5 एम्पियर, ये तो कतई बकवास आंसर। जब टोटल धारा तुम्हारी 8 एम्पियर है तो आप 4 ओम में तुमने 0.5 बताया, ये तब होता, 4 ओम में 0.5 तब होता जब ये दोनों बराबर रेजिस्टेंस होते, गलत हो गया। सर पी और क्यू के बीच 3 ओम का रेजिस्टेंस है और ए और बी के बीच 4 ओम का, तो बच्चों अगर ए और बी के बीच 4 ओम का रेजिस्टेंस है, बहने वाली धारा 8 एम्पियर है, तो 101% बैटरी 4 वोल्ट की होगी। चेक कर लो जल्दी से आप, तो बैटरी के टर्मिनल के बीच वोल्टेज चार वोल्ट है, ये एकदम सही है और कोई सही नहीं है, चेक लो, है ना। तो इस तरह से स्टेटमेंट वाले सवाल आते हैं कि बताइए कि इनमें से कौन सा उत्तर हमारे सही है। <laughs> और वही ये सवाल बहुत बढ़िया होते हैं। मैं पहले बता दूं, एनसीईआरटी का जब आप इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर उठा के देखोगे ना तो ऐसी क्वेश्चन की भरमार है, ध्यान रखिएगा। चलो अगले वाले सवाल की ओर बढ़िए। सी फाइव एच ट्वेल्व में बताइए कोवेलेंट बॉन्ड कितने हैं। आप पहले इसकी स्ट्रक्चर बनाइए बच्चों। सी फाइव एच ट्वेल्व मतलब हमने पांच कार्बन बना दिया और पांच कार्बन के साथ कार्बन की चार वैलेंसी होती है, हमने देखो कार्बन की चार वैलेंसी कंप्लीट कर दी, सारे हाइड्रोजन लग जाएंगे। फोर वोल्ट कैसे आया, नेहा पूछ रही हैं। आ, नेहा एक काम करो, आप फोर वोल्ट मान लो और नेट रेजिस्टेंस के साथ धारा का मान निकालो, एट एम्पियर आएगा, है चाहे उल्टा कर लीजिए। तो बच्चों आप मुझे बताओ इसमें कितने कोवेलेंट बॉन्ड है? तीन, तीन दो पांच, तीन दो पांच, पांच पांच दस, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। आप चेक कर लो, इसमें जो सिंगल्स बॉन्ड है वही हमारे कोवेलेंट बॉन्ड है, सोलह बॉन्ड है। अरे पंद्रह दे रहे हो उमंड तुम आंसर, पंद्रह आ रहा है कि सोलह आ रहा है भाई? सोलह आ रहा है, काउंट करो यार। पांच ऊपर है, पांच नीचे है और इसके बाद ये बीच वाले छह है, सोलह आ रहा है ना। चलो नेक्स्ट टाइम बताओ बत्तीस नंबर, इनमें से कौन विद्युत का संचालन नहीं करेगा? इनमें से कौन विद्युत का संचालन नहीं करेगा? कहना विद्युत का संचालन वही करता है जो अपने आयंस में टूटता है, है ना। तो जो अपने आयंस में टूटेगा वो करेगा, जो नहीं टूटेगा वो नहीं करेगा। जैसे कि NaCl, NaCl बताइए अपने आयन में टूटकर Na plus Cl minus देता है। H C double O H, ध्यान रखना ये H आयन में टूटता है, याद है अम्ल है, अम्ल हमेशा अपना H आयन बनाता ही बनाता है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? ये भी अपने आयंस में टूटेगा, ये आयंस बनाएगा C S three C double O minus H plus. कोई भी अम्ल होगा वो अपने एच आयन में जरूर टूटेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आप बताओ कौन विद्युत का संचालन नहीं करेगा? तो जो आयंस में टूट गए वो तो करेंगे, जो आयन में नहीं टूटा है एल्कोहल, एल्कोहल ध्यान रखना ये विद्युत का कैसा होता है? तो कहना ये विद्युत का कुचालक होता है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन लिख लीजिएगा, एल्कोहल विद्युत का कुचालक होता है, ये नहीं करेगा। हम्म, ये सवाल बढ़िया है। डायग्राम दिखाई दे रहा है सबको? थोड़ा सा देखो, ये जितने भी भद्दे वाले डायग्राम होते हैं आप इनको इंपॉर्टेंट मान के चलो, है ना। फोटो वोटो लेटर लगाना वगाना पड़ता है थोड़ा सा, थोड़ी सब डायग्राम बनाने में बड़ा समय जाता है, लेकिन आपको समझ में सब आएगा।
बोला जा रहा है एथीन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच साझा इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है। अच्छा, डायग्राम नहीं भी बना होता तब भी हम सवाल को सॉल्व कर देते। आप मेरी बात समझो। तो इन्होंने क्या बोला, एथीन। मेरे भाई एथीन का मतलब होता है सी टू एच सिक्स, और सी टू एच सिक्स बताइए कैसे बनेगा, तो क्या ना सी टू एच सिक्स बनाना है हमें, तो सी सी एस ए, सर ये एथीन लिखा है, सॉरी एथेन नहीं लिखा। आप लाइन तो देखिए क्या लिखी है line, ethene ethene ethene. Ethene का फॉर्मूला सी टू एच फोर होता है, है ना। एथेन होता है सी टू एच सिक्स, तो सी टू एच फोर कैसे बनेगा, सी डबल बॉन्ड सी, और आगे हमारा कह सकते हो हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन। बोलो अब आप मुझे ये बताओ, अगर यहां डबल बॉन्ड है तो कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन यहां के और याले कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन यहां के, ऐसे ही तो साझा हुआ होगा, है ना। तो जब दो इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के, दो इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ, तो कहना टोटल चार इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ, टोटल चार। ओके, तो इस सवाल का सही आंसर किसके साथ जाएगा, चार वाले उत्तर के साथ जाना चाहिए। और जगह भी देख लो, चार ही आएगा वहीं पर, ठीक है। एथीन की बात कर रहा था, ध्यान रखिएगा। चलो अगला वाला चौंतीस नंबर, ये भी हमारा केमिकल बॉन्डिंग से उठाया गया है। <laughs> सर कभी कोलकाता आइए, आपको मस्त बंगाली खाना खाएंगे। हाँ यार आना तो है, मुझे भी दो चार बंगाली खाने के नाम याद हो गए अब तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखने के बाद, है ना। एक है सुत्तो, एक है रसगुल्ला, और क्या है बैगन भाजा, इस तरह से दो चार बंगाली खाने के नाम मुझे भी याद हो गए। अच्छा लगता है। देखो मेरे मुंह में पानी आ गया यार, प्लीज खाने पीने की बात कोई नहीं करेगा यहाँ पर यार। चलो सवाल देखिए क्या है। क्वेश्चन लिखा हुआ है कि क्लोरीन के लिए, अरे हाँ क्लोरीन के लिए क्या सही है बोले भाई क्लोरीन दो कॉमा आठ कॉमा सात, आपको पता है जब क्लोरीन के एटम आपस में कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं तो होता क्या है कि बच्चों सात इलेक्ट्रॉन में से छह इलेक्ट्रॉन पीछे रहते हैं, है सात में से छह इलेक्ट्रॉन कहां रहते हैं पीछे, जबकि सातवां इलेक्ट्रॉन युद्ध लड़ने के लिए आगे रहता है। और बच्चों ये सातवां इलेक्ट्रॉन ही आपस में बॉन्ड बना के Cl सिंगल बॉन्ड Cl बनाता है। अब देखो कौन सा उत्तर सही है, है ना। तो ये वाला आंसर गलत, ये वाला आंसर गलत। देखो सी और डी सही है, लेकिन पीछे छह इलेक्ट्रॉन होने चाहिए ना, तो पीछे छह यहां है वहां नहीं है। सी उत्तर सही है भैया, तो इस सवाल का सही आंसर सी होगा, डी आंसर नहीं सही है। चेक कर लो जल्दी से। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट आइए अगला पैंतीस नंबर बताइए।
हम भी यहीं से याद किए हैं बंगाली खाना। अच्छा ठीक है, हाँ, मालपुआ, अच्छा मालपुआ भी है, ठीक है। ये वाला सवाल देखिए, बड़ा प्यारा सवाल है, ऐसी एक जनरल बातों पर आधारित सवाल है, क्वेश्चन है कि आपको कुछ बातें पता है नहीं पता। जैसे कि क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में कौन सा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। सैचुरेटेड समझते हैं संतृप्त, जिसमें सिंगल बॉन्ड हो। लेकिन लिखे जाने का तरीका समझो पहले। जैसे कि पहला ऑप्शन लिखा है सी एच ब्रैकेट में सी एच थ्री। जब भी कभी कोई चीज ब्रैकेट में सी एच थ्री के साथ लगी हो तो समझ जाना वो उसी कार्बन के साथ जुड़ा होगा। जैसे कि अगर मैं आपको पूछूं कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी बनाओगे तो हमें सी एच लगाना है और इसी कार्बन के साथ ही, सर इसी कार्बन के साथ ही हमें बताइए कौन सा समूह लगाना होगा, सी एच थ्री, ऐसे कुछ। ये हमारा कह सकते हो पहले नंबर की स्ट्रक्चर है। हाँ मेरी बात समझ रहे हैं? दूसरा तो बड़ा आसान है, दूसरा तो बड़ा आसान है। दूसरी वाली स्ट्रक्चर बनाएंगे तो सी एच टू, अरे बीच में सी एच है तो हंड्रेड वन परसेंट यहां डबल बॉन्ड आएगा, तब कहीं जाके ये रिएक्शन इक्वेशन कंप्लीट हो रही। चेक कर लो जल्दी से, कहीं पर भी ब्रैकेट नहीं है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? अच्छा ये वाली स्ट्रक्चर भी जरा गौर से देखिए तो सी एच थ्री ब्रैकेट में, इसका मतलब सी एच थ्री और फिर ये सी एच, और सी एच के बाद ब्रैकेट में सी एच थ्री है, तो इसका मतलब सी एच थ्री इसके साथ कनेक्ट होगा। फिर आगे हमारा सी एच टू, फिर आगे सी एच थ्री। स्ट्रक्चर मैं बना के आपको दिखा रहा हूं, है ना। अच्छा ये वाला बताओ कैसे बनेगा सर? ये वाला देखो सी एच थ्री का होल ट्वाइस और वो भी ब्रैकेट के साथ है, तो एक कार्बन जो है वो हमारा कह सकते हो सी एच थ्री के साथ सी एच थ्री के साथ इस तरह से जुड़ा होगा ये वाला कार्बन। फिर आगे सी एच है, आगे सी एच है तो हंड्रेड वन परसेंट यहां डबल बॉन्ड होगा सी एच के साथ। आप मेरी बात समझो। और फिर बताइए क्या होगा सी एच थ्री। अरे चीजें बैलेंस भी तो होनी चाहिए, कहां सिंगल बॉन्ड लगाना है कहां डबल बॉन्ड लगाना है, है? कार्बन की चार संयोजकता बैलेंस होनी चाहिए। बोलो ओके क्लियर है ना? तो स्ट्रक्चर बनाना सीख लेना कैसे बनाई जाती है। अब इन्होंने बोला था कौन सा सैचुरेटेड है। सैचुरेटेड का मतलब ये होता है मेरे दोस्त जहां पर सिंगल बॉन्ड आए, तो सिंगल बॉन्ड वाला हमें ए मिला है और सिंगल बॉन्ड वाला हमें सी मिला है, माने पहला और तीसरा, पहला और तीसरा यही हमारा सिंगल बॉन्ड है, इसके अलावा कुछ नहीं सिंगल बॉन्ड है। <laughs> ओके चलो नेक्स्ट आइए अगला। चलो ये भी हमारा हाइड्रोकार्बन का क्वेश्चन मैंने वहीं से उठाया। और बताइए जरा इस सवाल का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए ना ना पहले आप ये समझो कि इन्होंने पूछा क्या है। कहा है एक्स वाई जेड मैंने दिखा रखे और एक्स वाई जेड दिखा रखे हैं और आपको बताना है कि इनमें से क्या हमारा सही है क्या गलत है। हरा बच्चों सबसे पहले देखो गलत कथन की पहचान करनी है। इन्होंने ये लाइन लिखी ना, गलत कथन, ये डबल बॉन्ड कैसे होगा नितेश कह रहे हैं। कौन वाला डबल बॉन्ड भैया नितेश? ये वाला। कार्बन की चार संयोजकता होती है ना, सिंगल बॉन्ड लगाओगे तो कार्बन की चार संयोजकता पूरी नहीं होगी। चेक कर लो जल्दी से। यहां कार्बन की चार संयोजकता होती है ना, तो एक कार्बन है तो हंड्रेड वन परसेंट यहां डबल बॉन्ड लगाना होगा, दोनों को बैलेंस करना होगा। ठीक है, चलो अब ये वाला सवाल आपको देखने में बहुत कठिन लगेगा, लेकिन उतना ही आसान लगेगा अगर आपने इनके अणुसूत्र, अणुसूत्र का मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिख लिए तो, है ना। तो बच्चों मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताइए कैसे लिखे जाते हैं, पता है नहीं पता मॉलिक्यूलर फॉर्मूला? ओके, तो बताइए कैसे। तो इन्होंने कहा कि देखो एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन है ऊपर वाले में, पांच कार्बन है, हाइड्रोजन काउंट कर लो, तीन दो पांच दो सात दो नौ तीन बारह, सर बारह हाइड्रोजन है, पहला वाला लिख दिया। दूसरा वाला देखिए, एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन है, हाइड्रोजन बताइए, तीन दो पांच तीन आठ, आठ हाइड्रोजन है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? अगला वाला देखिए, एक दो तीन चार पांच कार्बन है, है ना, और देखो पांच कार्बन के बाद तीन दो पांच छह सात तीन नौ, सात तीन दस, दस हाइड्रोजन है। अब आपको सवाल को सॉल्व करने में जरा सी भी तकलीफ नहीं होगी। मैंने क्या किया है, जो भी आपने एक्स वाई जेड दिया हुआ था मैंने इसका अणुसूत्र बना लिया, बना लिया। अब पहला है एक्स और वाई के बीच सी एच टू का डिफरेंस है। देखो एक्स और वाई इन दोनों के बीच जरा डिफरेंस बताइए, तो कार्बन का कोई डिफरेंस नहीं, लेकिन हाइड्रोजन का चार हाइड्रोजन का डिफरेंस है, और तुम कह रहे हो सिर्फ सी एच टू का डिफरेंस है, गलत गलत। अगला ये एक्स और जेड का, सर एक्स और जेड का क्वथनांक समान और गलत, जहां सिंगल पॉइंट लिखा है, जहां double point sorry triple bond है, वहां के क्वथनांक सेम नहीं हो सकते। जो ट्रिपल बॉन्ड होता है वो मजबूत है, ट्रिपल बॉन्ड का जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो ज्यादा होगा, और तुम सिंगल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का क्वथनांक सेम कह रहे हो, गलत है। सभी के अलग अलग अणुसूत्र है, समान सूत्र अलग अलग है, हाँ एकदम सही, जनरल सूत्र सबके अलग अलग है, ऊपर वाला नीचे वाला और नीचे वाला सबके अलग अलग है। वाई और जेड के अलग अलग आणविक द्रव्यमान है, सही बच्चों, वाई और जेड का अगर अणुसूत्र अलग अलग है तो द्रव्यमान भी तो अलग अलग होगा, ठीक है। सौरभ मैं आपकी बात समझ रहा हूं, वो धोखे से वहां पड़ गया है, वो अपडेट नहीं हो पा रहा है, लेकिन इसीलिए मैंने पहले एटॉमिक स्ट्रक्चर को रिकॉर्ड कर दिया था। आप एटॉमिक स्ट्रक्चर को देखना शुरू कीजिए, वहां से आपको क्लियर हो जाएगा ना। चलो तो ये वाला पॉइंट गलत है, ये वाला गलत है, ये वाला, ये वाला सही है। पहला और दूसरा हमारा एकदम सही है, पहला और दूसरा हमारा एकदम सही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आगे बढ़िए। मतलब सही नहीं है था, गलत पूछा जा रहा था।
बताओ। हाँ ये वाला सवाल तो बताइए, 37 नंबर, 37 नंबर ये कि एक क्वांटम नंबर दी गई है, बताइए इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे। क्वांटम नंबर को देकर आपसे इलेक्ट्रॉन की संख्या पूछ रहा है। बच्चों आप ये बताओ, प्रिंसिपल क्वांटम संख्या 3 है, द्विदंशी क्वांटम संख्या 1 है, तो प्रिंसिपल क्वांटम संख्या आगे की संख्या बता देती है, और द्विदंशी क्वांटम संख्या एल बराबर 1 है। अब याद करो, ये सब याद होना चाहिए आपको, एल बराबर 0, एल बराबर 1, एल बराबर 2, एल बराबर 3, ये सब क्रमशः एस, पी, डी और एफ, ये चार उपकोष की जानकारी देते हैं। पता ही नहीं पता? तो अगर एल बराबर 1 है तो बताइए क्या होगा, पी, यानी 101% ये हमारा 3p होगा, 3p। अच्छा अगर 3p है तो आप बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। इन्होंने क्या बोला, अधिकतम इलेक्ट्रॉन। तो बच्चों देखो, एस में अधिकतम इलेक्ट्रॉन 2, पी में अधिकतम इलेक्ट्रॉन 6, डी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन 10 और एफ में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन 14, इतने भरे जा सकते हैं। तो जब पी की बारी आ गई तो 6 इलेक्ट्रॉन अधिकतम भरे जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आइए, चलो 38 नंबर बताइए उत्तर। क्लियर हो गया ना? हरा सौरभ नाथ, तुम एक काम करो, सबसे पहला चैप्टर बस आप देख लो एटॉमिक स्ट्रक्चर, उसके बाद वो पूरा एकदम सीरीज में है, है ना। चलो अगला सवाल बताइए बच्चों। इन्होंने बोला है P बराबर लिखा हुआ है four plus five T square, तो T बराबर 2 सेकेंड में आपसे बल पूछ रहा है। बच्चों यहां पर जो लिखा है ना संवेग लिखा संवेग, और आपको पता है मेरे दोस्त है कि बल बराबर होता है डीपी अपॉन डीटी, बल बराबर होता है डीपी अपॉन डीटी। तो हम लोग क्या करें, इसका डिफरेंशिएशन करा दें जल्दी से। तो अगर आपने यहां पर डीपी डिवाइड बाई डीटी किया तो 4 का डिफरेंशिएशन 0, 5 टी स्क्वायर का 2t, देख लो, और डीपी अपॉन डीटी ही हमारा फोर्स हो जाएगा, तो फोर्स एफ बराबर आ जाएगा पांच दूनी दस इंटू टी, टेन टी आ गया। अच्छा टी की वैल्यू कितनी है, तो सर टी की वैल्यू है 2, तो बताइए ये हमारा कितना आ जाएगा सर, हमारा हो जाएगा 20 न्यूटन। तो आने वाला जो फोर्स हो जाएगा सर, आने वाला फोर्स हो जाएगा हमारा 20 न्यूटन। बोलो बात सबको क्लियर है ना? आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। चलो नेक्स्ट आइए अगला 39 नंबर पढ़िए जल्दी बताइए, क्वेश्चन नंबर 39 का सही उत्तर किसके साथ जाना चाहिए?
Which one of the following is a vitamin? आप मुझे बताओ इनमें से कौन विटामिन है। देखो नाम बहुत अलग अलग है लिखे है, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन विटामिन है, थोड़ा ध्यान से। तो लिनोलिक एसिड विटामिन नहीं होता, ग्लूटामेट नहीं होता। बच्चों सिट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, संतरे में पाया जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि नींबू और संतरा में पाया जाता है तो सिट्रिक एसिड विटामिन हो गया, नहीं। अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है सिट्रिक एसिड विटामिन है, मैं आपको बता दूं सिट्रिक एसिड जो है विटामिन नहीं होता, ये नींबू में पाया जाता है, बात सही है। और नींबू में विटामिन सी होता है जिसको एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, गलत है ये। फॉलिक एसिड, यस, ये फॉलिक एसिड विटामिन होता है, और ध्यान रखना ये तुम्हारा विटामिन बी नाइन होता है। कौन सा होता है? बी नाइन। मैंने आपको पहले भी बताया कि बॉडी में रक्त के निर्माण के लिए, ब्लड के निर्माण के लिए हमें फॉलिक एसिड और लोहे, इन दोनों की जरूरत पड़ती है, लोहा और folic acid. Option number B. Next time चलो चालीस नंबर आंसर दीजिए बच्चों। चालीस नंबर सवाल देखो क्या बोला जा रहा है, which of the these statement is not true for veins. बताइए नसों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं, नसों के बारे में बोला है, बोला है इसमें ऑक्सीजन से परिपूर्ण, यही गलत हो गया। नसों में, वेन्स में ऑक्सीजन रिच ब्लड नहीं बहता, गलत है ये। बोलो भाई बात सब लोग क्लियर है ना? तो पहला वाला ही स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया, बाकी और कोई भी चर्चा ही नहीं करनी। तो पहला वाला स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया, नसों में जो भी ब्लड बहता है वो कैसा बहता है, ठीक है। चलो ओके, तो बच्चों आज मैंने फिर से आपने 40 क्वेश्चन सॉल्व करा दिए। अच्छा आप लोग मुझे एक बार बात बताओ जरा, आज हम लोगों का सेट 27वां सेट है और डेली बेसिस पे मैं इसकी पीडीएफ भी दे रहा हूं, है ना, पीडीएफ भी दे रहा हूं। ओके, तो एक दो छोटी छोटी चीजें मुझे आपसे डिस्कस करनी थी, है ना। मैंने सोचा कि आप लोगों से ही पूछूंगा तो ज्यादा मुझे सही आइडिया मिलेगा, है ना। आप लोग मुझे ये बताइए सब लोग, क्या पहला तो मैंने अभी अभी आपसे ही पूछा था कि 20-20 क्वेश्चन का, सर 20-20 क्वेश्चन का साइंस के क्या हम लोग 100 मॉक एप्लीकेशन पे अपलोड करा दें? 20-20 क्वेश्चन के साइंस के 100 मॉक। एक तो मेरा ये डिस्कशन था। दूसरा डिस्कशन ये है कि जब ये 30 सेट आपके पूरे हो जाएंगे तो 30 सेट के 100-100 क्वेश्चन की जो पीडीएफ है वो पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूं, ठीक है। और तीसरा ये भी था जी, जो मैं पहले आपसे पूछा था कि साइंस का मैं सोच रहा हूं एप्लीकेशन पे एक लाइव बैच स्टार्ट करने के लिए, लाइव बैच, और लाइव बैच जो स्टार्ट करूं वो हमारा थ्योरी वाला बैच हो, थ्योरी बैच, अरे ओके।
ओके, तो हम लोग ना इन तीन बातों पे चर्चा करेंगे और एक काम करते हैं कि आप सब लोग इन तीन बातों का कमेंट जो है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइए ना। बाकी जितने भी बच्चे नए हैं मैं आप लोग को बता दूं, आप application my Pathshala application download कर ले। बहुत सारे कह सकते हो फीचर, बहुत सारी तैयारी आपको एप्लीकेशन से मिल जाएगी। अरे my Pathshala application, my Pathshala application को आप जरूर डाउनलोड कर ले, ठीक है। तो चलो फिर हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। किसी तरह का कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे भी फोन कर सकते हैं, छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह। आप मेरे दोस्त इस नंबर पे भी फोन कर सकते हैं किसी भी तरह के डाउट के लिए, किसी भी तरह बैच के, ठीक है। चलो फिर thank you very much, thank you very much.